Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel J R tutorials में। फ्रेंड्स, आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो अगर आप मुझसे बात करना चाहते हो तो definitely follow me on Instagram, link भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। और आज का ये जो वीडियो है इसकी अगर मैं बात करूं दोस्तों, अगेन आपके सामने मैं लेकर आ चुका हूं रिवीजन वीडियो। यस दोस्तों, जस्ट इसके एक दिन पहले मैंने शुरुआत किया था आप लोग के लिए, पहला हमारा रिवीजन वीडियो दिया था जिसमें हमने टेंथ स्टैंडर्ड के लिए मैथमेटिक्स सब्जेक्ट का जो पार्ट वन यानी अलजेब्रा सब्जेक्ट होता है उसका पहला चैप्टर जिसका नाम था linear equations in two variable, एक ही शॉट में पूरा का पूरा लेक्चर में हमने पूरा चैप्टर कंप्लीट किया था और पूरा रिवाइज करवाया था। और ऑलरेडी उसके ऊपर पूरा डेडिकेशन के साथ हमने ऑलरेडी lecture videos तो बहुत पहले बनाए हुए आप जानते हो। सेम पूरा मैथ्स वन हो मैथ्स टू हो, पूरा हमारा ऑलरेडी कंप्लीट है सिलेबस। आप मैं हमेशा एक चीज हर लेक्चर में बोलता हूं कि आप प्लेलिस्ट को चेक करोगे तो आपको मिल जाएगा, लेकिन हमने ये क्या शुरुआत किया है, रिवीजन वीडियोस का वन शॉट शुरुआत किया है। तो आज के दिन हम आपको देने वाले हैं अगेन टेंथ स्टैंडर्ड के लिए, लेकिन आए हैं ज्योमेट्री पार्ट पे। कल हमने देखा मैथ्स वन का, तो आज यार मैथ्स टू का भी देखेंगे, नहीं तो मैथ्स टू बुरा मान जाएगा ना। तो आज ज्योमेट्री का भी देखेंगे जिसमें वन शॉट रिवीजन वीडियो होगा। एक ही लेक्चर के अंदर आज पूरा चैप्टर जिसका नाम है पहला चैप्टर सिमिलैरिटी, आपके ज्योमेट्री का पहला चैप्टर सिमिलैरिटी एक ही लेक्चर में पूरा कंप्लीट कर देंगे। I don't know कितना टाइम लगेगा आज के इस वीडियो में, एक घंटा भी लग सकता है, डेढ़ घंटा भी लग सकता है, या फिर उसके पहले भी हो सकता है। तो आप लोग को ये वीडियो एंड तक देख लेना। एंड ट्रस्ट मी दोस्तों, अगर आप ये आज का वीडियो वन शॉट पूरा लगातार देख लेते हो ना, एक एक टॉपिक को बारीकी से खोद के निकाल के आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू, ठीक है। तो इतना अगर देख लोगे ना, ट्रस्ट मी दोस्तों, आपका कंसेप्चुअल नॉलेज पूरा वापस से क्लियर हो जाएगा, क्योंकि पढ़ा तो हमने बहुत पहले ही दिया है, पूरा हमने कंप्लीट कर दिया। आप चेक कर सकते हो जाके, कोई भी चैप्टर जाके चेक कर सकते हो, प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, सर्च बार में सर्च में जाके सर्च करोगे तो भी मिल जाएगा। लेकिन ये चीज रिवीजन है तो revision point of view explain करूंगा, ठीक है। तो शुरुआत करेंगे आज के इस वीडियो की बिना किसी देरी के, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहली बात, ये जो सिमिलैरिटी चैप्टर है इसमें बहुत सारे टॉपिक्स है। तो हम हमारे जो पढ़ाने का पैटर्न है, जो हमारे वन शॉट रिवीजन का पैटर्न है, वो ये होता है कि हम हर टॉपिक को पहले एक्सप्लेन करते हैं। जितने भी टॉपिक्स रहेंगे जो इंपॉर्टेंट भी है उसको हम लोग एक्सप्लेन करते हैं और उसके एक एक एग्जांपल्स को आपको सॉल्व करके दिखाते हैं तो आपको, ताकि आपको रिवाइज हो जाए। क्योंकि हम लोग यहाँ पे पढ़ाने नहीं आए वापस से, हम लोग आपको रिवाइज कराने आए, क्योंकि पढ़ाना का काम हमने पहले ही कर दिया है। एक डेढ़ साल से कंटिन्यूस आपके लिए वीडियोस बना रहे हैं, लगभग पंद्रह सौ से ज्यादा वीडियो ऑलरेडी बना दिया है, समझ में आ रहा है। तो आप प्लीज चेकआउट कर लेना अगर आप एकदम डेडिकेशन के साथ हर एग्जाम्पल चाहते हो तो वो हमने ऑलरेडी कंप्लीट किया हुआ है, लेकिन आज सिर्फ रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू पढ़ना है तो ये अच्छे से समझ के ले लो, ठीक है। चलिए आ जाते हैं टॉपिक के ऊपर। तो सिमिलैरिटी का पहला जो टॉपिक आज हम पढ़ने वाले हैं, फर्स्ट जो टॉपिक है हमारे लिए वो है दोस्तों ratio of the areas of two triangle, ठीक है। हेडिंग डालूंगा मैं सबसे पहले, ratio of the areas of two triangle, अब इसको समझने की कोशिश करो। दो ट्रायंगल अगर दिए हैं समझ लो आपको, ठीक है, दो ट्रायंगल अगर दिए हैं तो उसका रेशियो ऑफ एरिया कैसे निकालेंगे। तो समझ लो let suppose I am taking two triangle here, ठीक है ना, इमेजिनेशन के तौर पे हम क्या करते हैं, दो ट्रायंगल को ले लेते हैं। ये मेरा समझ लो पहला ट्रायंगल है, इसका नाम मैं कुछ भी रख सकता हूं आपके हिसाब से। देखो मैं रैंडमली ले रहा हूं कोई भी, तो समझ लो एक ट्रायंगल ले लेता हूं, इसका नाम मैं दे देता हूं ए बी सी, और ये बीच का जो लाइन है वो डी होता है, ठीक है ना। ये क्या हो गया, अल्टीट्यूड होता है ना, सीधा लाइन। ये हो गया पहला ट्रायंगल। और एक और समझ लो मैं एक ट्रायंगल ले लेता हूं इस प्रकार से, ठीक है, इस, इस प्रकार से एक और ट्रायंगल ले लेता हूं, ठीक है, और इसका जो नाम रख देता हूं मैं वो रख देता हूं मैं पी क्यू आर, ठीक है, this is P Q R, ठीक है, और ये बीच का पॉइंट एस हो गया। अब ये दो ट्रायंगल है आपके सामने। अब ये दो ट्रायंगल में हमको टॉपिक के हिसाब से क्या बोला है, the ratio of the areas of two triangle. दोनों ट्रायंगल का हमें क्या निकालना है, एरिया का रेशियो निकालना है। तो समझ लो ये पहले वाले ट्रायंगल का एरिया कैसे लिखेंगे हम लोग, area of triangle A B C लिखेंगे, area of triangle A B C लिखेंगे, क्योंकि इसका नाम क्या है पहले वाले ट्रायंगल का ए बी सी, इसका एरिया ऐसे ही होगा ना। रेशियो अगर निकालना है, क्योंकि हमें क्या पूछा है टॉपिक में, रेशियो, तो रेशियो मतलब एक दूसरे के अपॉन में, जैसे हम लोग बोलते हैं ना थ्री रेशियो फोर, तो इसका मतलब क्या होता है, ये थ्री अपॉन फोर होता है ना, थ्री रेशियो फोर का मतलब क्या होता है, थ्री अपॉन फोर। तो यहां पे भी सेम वही चीज है। तो ये हो गया हमारा area of triangle A B C upon area of दूसरा ट्रायंगल, क्या नाम है इसका, पी क्यू आर। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या हो जाएगा ये पी क्यू आर। अब इसका वैल्यू भी तो निकलेगा, ये तो हमने एक रैंडम हमने क्या लिखा कि area of triangle A B C upon area of triangle P Q R, लेकिन ये एरिया ऑफ ट्रायंगल A B C जो है ये कैसे निकालोगे यार, बचपन से ही यार एट्थ या नाइन्थ या टेंथ में आपने बचपन से ही एक फॉर्मूला पढ़ा था, एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, half into base into height, याद आ रहा है, half into base into height, ठीक है, ये फॉर्मूला था। नीचे भी सेम वही चीज अप्लाई हो जाएगा, half into base into height, मैंने शॉर्टकट तरीके से बी और एच लिख दिया, ठीक है ना, half into base into height. अब यहां पे आप देखो तो एरिया ऑफ ट्रायंगल A B C में हाफ तो है ही, ये हाफ फॉर्मूले में जो है हाफ मैंने लिख दिया, मल्टीप्लाई बाय बेस क्या है, इस एरिया ऑफ ट्रायंगल A B C में बेस क्या है, बेस मतलब क्या होता है नीचे का पार्ट, that is B और सी, तो बी सी जो है वो क्या हो जाएगा, इसका बेस हो गया, और मल्टीप्लाई बाय क्या करना है उसको हाइट के साथ मल्टीप्लाई करना है। तो इस ट्रायंगल में हाइट क्या है, ये जो ए डी का पार्ट दिख रहा है सीधा लाइन, वो हाइट है ना उसका, तो मल्टीप्लाई बाय ए डी, ये ऊपर का पार्ट हो गया। फिर इसको अपॉन कर दो, नीचे क्या आ जाएगा, ये वाले ट्रायंगल का area of triangle P Q R का half into base into height, तो हाफ वैसे का वैसे लिखेंगे, मल्टीप्लाई बाय बेस क्या है इस चीज के लिए क्यू आर है, ये ट्रायंगल में क्यू आर जो है वो बेस है, और हाइट क्या है यहाँ पे, हाइट जो है पी एस है, ठीक है, ये क्यू आर हो गया और हाइट जो है, देखो इसको अच्छे से लिख देता हूँ, क्यू आर एंड हाइट क्या है पी एस। तो this is my formula. इसमें एक करेक्शन ये कर सकते हैं कि हाफ और हाफ सेम सेम है तो कैंसिल हो जाएगा, तो सिर्फ और सिर्फ क्या बचेगा, B C multiply by A D divide by Q R multiply by P S. तो ये हम हमारा क्या बन गया, एक फॉर्मूला बन गया, या फिर इन शॉर्ट जो ratio of area of two triangle आपको कभी भी बोलेगा तो आपको बेस और हाइट, ये बेस है ये हाइट है, ये बेस है हाइट है, दोनों को मल्टीप्लाई करके एक रेशियो में लिख देना और आपका आंसर जो है वो आ जाएगा। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। इसको आप नोट डाउन करना चाहते हो, जैसा मैं हमेशा से बोलता हूँ कि कुछ चीज़ जो इंपॉर्टेंट होता है ये मैं आपको नोट डाउन करवा देता हूँ, तो इसको आप नोट डाउन कर सकते हो या फिर स्क्रीनशॉट लेना चाहोगे स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पे, थोड़ा सा ध्यान से देखना। अब ये जो टॉपिक हमने पढ़ा ना दोस्तों, ये जो टॉपिक हमने आज जो पढ़ा है, ये टॉपिक में ये टॉपिक में सेम अगर आपको कुछ क्वेश्चंस पूछ दे ये टॉपिक के बेस के ऊपर, देखो मैं आपको हमेशा से बता रहा हूं कि मैं टॉपिक पढ़ाऊंगा, उसका मतलब पढ़ाऊंगा और उसके ऊपर एक एक एग्जांपल भी पढ़ाऊंगा, तभी आपको पूरा रिवीजन होगा ना। तो ये टॉपिक तो आपने समझ लिया क्या था, लेकिन ये टॉपिक के ऊपर अगर एग्जाम में एग्जाम्पल्स पूछे, इसी के ऊपर क्वेश्चंस पूछेंगे तो किस प्रकार पूछेंगे और आपको क्या करना है, थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करो। यहाँ पे मैं ये वाले पार्ट को रफ कर रहा हूँ, ठीक है, इतना मैं रफ कर रहा हूँ, ठीक है। चलो फटाफट से रफ करेंगे, आप लोग का ज्यादा टाइम नहीं लेंगे दोस्तों, ठीक है ना। चलिए अब समझ लो एक एग्जाम्पल मैं आपको कराता हूं, थोड़ा सा ध्यान से समझने की कोशिश करना, ठीक है, ध्यान से देखना। एक एग्जाम्पल है मेरे पास, मैं पहले डायग्राम को ड्रॉ कर लेता हूं, ठीक है। डायग्राम बहुत मस्त है, एकदम सिंपल सा एक ट्रायंगल दिया हुआ है, वो डायग्राम मैं ड्रॉ करूंगा इस प्रकार का और यहाँ पे इस प्रकार का। इसका नेमिंग हैगा, नेमिंग मैं कर देता हूँ, फटाफट से करूंगा दोस्तों, आपको टाइम ज्यादा नहीं लूंगा। ए बी सी ये दिया हुआ है और यहाँ पे D, this is again ninety degree, this is again ninety degree. ये आपको डायग्राम दिया है। और क्वेश्चन क्या पूछा है यहाँ पे कि इसमें ये जो बी सी का पार्ट है, बी सी का जो वैल्यू है वो फोर है, फोर सेंटीमीटर समझ लो। ए डी का जो पार्ट है, ए और डी, ये दिख रहा है आपको, ए डी का जो पार्ट है वो कितना है, एट दिया हुआ है, ठीक है। और हमें पूछा है फाइंड करो, फाइंड करो, क्या पूछा है, फाइंड करो area of ratio of the triangle, यानी कि आपको पूछा है area of triangle A B C, जो पहला ट्रायंगल है ना ऊपर वाला ए बी सी का जो है उसका area upon area of triangle नीचे वाले ट्रायंगल का, that is area of triangle क्या है, ए बी डी या फिर ए डी बी, जो भी आपको बोलना है वो आप दे सकते हो, ठीक है। तो ए डी बी, अब इसका आप कैसे निकालोगे, आपको ये फाइंड करने बोल दिया, इसका वैल्यू आपको निकालना है, तो कैसे निकालोगे। इसके पहले जो हमने रेशियो पढ़ा, रेशियो के हिसाब से हमें एक चीज समझ में आया कि कभी भी दो ट्रायंगल दिए रहेंगे तो उसका जो एरिया ऑफ ट्रायंगल रहेगा रेशियो के हिसाब से, पहला क्या है ऊपर वाला, पहला ट्रायंगल क्या है, area of triangle A B C है, दूसरा क्या है उसके नीचे वाला, नीचे वाला या फिर जो भी जो भी दूसरा ट्रायंगल है क्या है इसका नाम ए डी बी, तो उसका नाम पहले लिख दो ट्रायंगल ए डी बी। अब आपको एक चीज पता है कि इसका जब हम रेशियो निकालते हैं तो half into base into height करते हैं, ये आपको पता है ना। चलो फॉर्मूला लिख दो, half into base into height, नीचे भी सेम हो जाएगा half into base into height. अभी मैं शॉर्टकट तरीके से जा रहा हूं क्योंकि आपको समझ में आ गया है वो चीज। तो पहले में क्या है, हाफ मल्टीप्लाई बाय बेस क्या है, ये ऊपर वाला ट्रायंगल पहला ट्रायंगल है ना, ये पहला ट्रायंगल है, ये दूसरा ट्रायंगल है। तो पहला ट्रायंगल ए बी सी वाले में बेस क्या है, ए बी बेस है मेरा, तो half multiply by A B multiply by height क्या है, हाइट है ना, हाइट क्या है इसमें, इसमें देखो पहले वाले ट्रायंगल में हाइट क्या है, ये हाइट रहेगा बी सी, तो लिख दूंगा यहाँ पे मैं बी सी।
देखो बस डायग्राम को देखना है और सॉल्व करना है, ऐसा कुछ है ही नहीं इस चैप्टर के अंदर। आप देखोगे इतना सिंपल चैप्टर है, कुछ नहीं है। तो half multiply by base multiply by height, तो हाफ ये ए बी बेस है और बी सी हाइट है उस ट्रायंगल का। अब दूसरे ट्रायंगल में क्या है, नीचे वाले ट्रायंगल के लिए ए डी बी के लिए क्या है, half multiply by base into height. तो हाफ मल्टीप्लाई बाय बेस क्या है, ये ट्रायंगल के लिए, नीचे वाले ट्रायंगल के लिए बेस क्या है, देखोगे तो बेस ए बी ही है, यानी कि उसके लिए भी जो बेस है वो क्या है, ए बी है, मल्टीप्लाई बाय हाइट। तो इस ट्रायंगल के लिए, नीचे वाले ट्रायंगल के लिए हाइट क्या रहेगा, ए डी रहेगा। ये वाला पार्ट ए डी दिख रहा है, ये ये इसका हाइट रहेगा ना ये वाले ट्रायंगल का, तो हाइट क्या है इसका, ए डी है। अब आप इसमें देखोगे एक चीज, तो ऊपर भी हाफ है नीचे भी हाफ है, तो ये कैंसिल हो गया। ऊपर भी ए बी है तो नीचे भी ए बी है, कैंसिल हो गया। तो सिर्फ और सिर्फ क्या बच रहा है, बी सी अपॉन ए डी बच रहा है, बी सी अपॉन ए डी बच रहा है। तो बी सी का वैल्यू हमें दिया हुआ है, देखो क्वेश्चन में कुछ वैल्यू दिया हुआ है ऑलरेडी, तो बी सी का वैल्यू दिया है फोर और नीचे ए डी का वैल्यू दिया है एट। तो फोर बाय एट का मतलब क्या होता है, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, यानी कि वन बाय टू बचता है। यानी कि जो हमारा आंसर जो हमें पूछा था area of triangle A B C upon area of triangle A D B जो हमें पूछा गया था क्वेश्चन में, उसका वैल्यू कितना आया, one by two, and this is your final answer. समझ में आ रहा है इसका आंसर कितना आया, वन बाय टू। कितना सिंपल है, कितना आसानी से आपने निकाल लिया within within two minute. Two minute में मैंने शायद ज्यादा बोल दिया, अगर आप प्रैक्टिस कर लोगे तो एक मिनट के अंदर आप दो मार्क्स आराम से स्कोर कर सकते हो। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि इस प्रकार के क्वेश्चन अगर पूछा जाएगा एग्जाम में तो बड़ी आसानी से आप लोग इसको सॉल्व कर सकते हो। कर सकते हो कि नहीं? डेफिनेटली कर सकते हो। तो पूरा का पूरा दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये तो हमने आपको एक रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू एक एग्जांपल एक्सप्लेन किया है, लेकिन सेम इसी प्रकार के कई सारे क्वेश्चन रेशियो ऑफ ट्रायंगल के ऊपर बेस में एक पूरा का पूरा प्रैक्टिस सेट है। आप जानते हो, अगर आपने हमारे पुराने वीडियोस देखे अगर, तो पूरा का पूरा practice set number one point one जो है ना, इस ही यही जो टॉपिक मैंने एक्सप्लेन किया इसी के ऊपर बेस है। तो आप लोग को अगर पूरा का पूरा practice set number one point one जो हमने पूरा सॉल्व करवाया वो अगर देखना है तो आप हमारे पुराने वीडियोस जाओ, देखो, सर्च करना पड़ेगा जाके, आपको सर्च कर लो मिल जाएंगे, नहीं तो आप सीधा प्लेलिस्ट में जाओगे तो हमारे टेंथ स्टैंडर्ड का मैथ्स टू का प्लेलिस्ट होगा, फोल्डर होगा एक टेंथ स्टैंडर्ड मैथ्स टू या फिर टेंथ स्टैंडर्ड ज्योमेट्री करके होगा, उसमें जाओगे तो आपको पूरे के पूरे चैप्टर्स, पूरे सिलेबस के चैप्टर्स के लेक्चर बाय लेक्चर वीडियो मिल जाएंगे। तो आप जाके वहां से अच्छे से पढ़ाई कर सकते हो, स्टेप बाय स्टेप अच्छे से पढ़ाई कर सकते हो। लेकिन आज का तो रिवीजन लेक्चर है, वन शॉट वीडियो है, तो ज्यादा से ज्यादा कितना हम कराएंगे, एक एक आध एग्जाम्पल पढ़ा सकते हैं। लेकिन हमारा उद्देश्य क्या है, रिवाइज करवाना, क्योंकि हम वापस से दोबारा ये सॉल्व नहीं करवाएंगे ना, सॉल्व तो ऑलरेडी किया हुआ है अच्छे से, सेम बोर्ड में अच्छे से समझाया हुआ है, लेकिन आज हम क्या करा रहे हैं, रिवाइज करा रहे हैं। तो रिवाइज करने का मतलब ये होता है कि हर टॉपिक को वापस से समझाना कि हाँ ये टॉपिक का मतलब क्या है, इस प्रकार के एग्जाम्पल्स आपको एग्जाम में पूछेंगे। क्लियर है? तो जाके जरूर से चेकआउट करते रहना। तो ये था हमारा, समझ लो इस टॉपिक के बेस पे हमारा ये जो practice set one point one है यहाँ पे होता है समाप्त। ठीक है, अब जाते हैं हम इस चैप्टर के अंदर दूसरे टॉपिक के ऊपर, देखते हैं चलो कि और कौन सा टॉपिक है इस चैप्टर के अंदर। पहला टॉपिक हो गया ratio of the areas of two triangle. अब जाते हैं दूसरे टॉपिक के ऊपर, और ये यहां से थोड़ा और मजेदार टॉपिक शुरू हो रहे हैं और आपको मजा आएगा। थोड़ा सा थ्योरम वाले भी है और थोड़ा सा एग्जाम्पल वाले भी है। तो चलो मैं थोड़ा साइड हटता हूँ। सबसे पहले इसको आप स्क्रीनशॉट ले लो, अगर आप लेना चाहोगे तो स्क्रीनशॉट लेके रख लो, या फिर नोटबुक में नोट डाउन करना चाहते हो तो कर लो। ठीक है, चलो मैं इसको रफ कर लूँ अभी, तो मैं रफ कर लेता हूँ क्योंकि अब हम जा रहे हैं हमारे टॉपिक नंबर टू पे। ये हमारा पहला टॉपिक और उसके बेस पे एग्जाम्पल यहाँ पे समाप्त होता है। ठीक है, उम्मीद करता हूं दोस्तों हमारा वन शॉट वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा। इसके पहले भी जो हमने चैप्टर नंबर वन जो एल्जेब्रा का दिया था आप लोग को, आपने बहुत अच्छा प्यार दिया उसको, तो thank you so much for that दोस्तों। ऐसे ही प्यार दिखाते रहना और अपने सारे टेंथ स्टैंडर्ड वाले फ्रेंड्स को भी शेयर कर सकते हो कि आप ये सिर्फ वीडियो देख लो, आपका हर एक चीज़ अच्छे से रिवाइज हो जाएगा। ठीक है, हम आते हैं सेकंड टॉपिक के ऊपर। तो सेकंड टॉपिक भी बहुत बेहतरीन है, उसका नाम है दोस्तों बी पी टी। ये शायद कहीं सुना हुआ लग रहा है, आप बोलोगे सर ये बी पी टी वर्ड तो कहीं सुना हुआ लग रहा है। तो बी पी टी का एक्चुअल में मतलब होता है दोस्तों basic proportionality, basic proportionality theorem. अरे सर क्या बोल दिया आप, थियरम? Yes theorem. तो चांसेस थियरम के तो कम है, अगर मैं practically example exam point of view बोलूं तो थियरम पूछने के चांसेस तो कम है, लेकिन थियरम के बेस पे एग्जांपल्स बहुत पूछते हैं। तो थियरम है क्या वो भी बता देता हूं पहले, ठीक है ना, पूरा का पूरा नहीं, लेकिन उसका मतलब क्या है थियरम का वो बता देता हूं। और ऑलरेडी पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है, बी पी टी का थियरम पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है हमारे लेक्चर वीडियोस में, आप जाके देख सकते हो। लेकिन इसका मतलब क्या है, तो बी पी टी का एक्चुअल में मतलब क्या होता है, समझ लो आपके सामने एक ट्रायंगल दिया रहेगा, ठीक है ना, ये समझ लो आपके सामने एक ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल का एक नाम दे देता हूं मैं, समझ लो इसका नाम मैं दे देता हूं ए बी सी, ये ट्रायंगल का मैंने नाम दे दिया ए बी सी। और समझ लो इसी ट्रायंगल के अंदर एक लाइन जो है इस प्रकार से पास होके जा रही है, और ये लाइन में ये जो पॉइंट्स है समझ लो इसका नाम मैं रख देता हूं, दूसरा कुछ नाम रखता हूं, चलो ए बी तो ऑलरेडी दे दिया, पी क्यू रख देता हूं, चलो this is P this is Q, P Q रख दिया, ठीक है ना। ये क्या है आपका ए बी सी है ट्रायंगल। अब यहां पे इस थियरम के हिसाब से क्या बोलता है, अगर in triangle A B C, अगर ऐसा होता है कि कोई भी ट्रायंगल में, जैसे ये एबीसी ट्रायंगल है, वैसे कोई भी ट्रायंगल में ट्रायंगल में क्या होता है कि अगर एक लाइन जो है वो पैरेलल होता है to the base of the triangle. अब ये ट्रायंगल एबीसी जो है उसका बेस क्या है, कहां पे खड़ा है वो, किसके वजह से खड़ा है, बीसी की वजह से खड़ा है, मतलब बीसी उसका क्या है, बेस है। तो अगर कोई भी ट्रायंगल के अंदर से एक लाइन पास हो रहा है और वो पैरेलल है उसके बेस से, तो समझ जाना कि वहां पे बी पी टी थ्योरम लगने वाला है। समझ में आ गया? देखो बी पी टी थ्योरम आइडेंटिफाई करने का यही तरीका है। आपको एग्जाम में इस प्रकार का क्वेश्चन दिया रहेगा और कुछ बोलेगा कि इसमें से कुछ वैल्यू निकालो, मैं आपको एक एग्जांपल बताऊंगा इसके बाद इसी के ऊपर, तो आपको समझेगा। लेकिन यहाँ पे बात यह है, तो आप आइडेंटिफाई कैसे करोगे, क्वेश्चन पेपर आपके सामने मिलेगा, इस प्रकार का डायग्राम रहेगा, तो यार डायग्राम को देख के इंसान आइडेंटिफाई कर लेता है। इस प्रकार का डायग्राम दिख रहा है मतलब समझ जाओगे कि बी पी टी का थियरम लगेगा इसमें, और बी पी टी का थियरम फॉर्मूला लगा दो, सॉल्व कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। कैसे, तो आपको क्या करना है, ये थियरम पहले समझ लो। ट्रायंगल एबीसी में अगर कि समझ लो यहाँ पे सेगमेंट ये पीक्यू है, तो सेगमेंट अगर पीक्यू यानी कोई भी लाइन सेगमेंट, अगर इसका नाम तो हमने पीक्यू रखा है, तो अगर कोई भी सेगमेंट जैसे एग्जांपल पीक्यू अगर वो पैरेलल है, ये ये, ये साइन का मतलब क्या होता है पैरेलल, इसको हम लोग क्या बोलते हैं पैरेलल बोलते हैं, ठीक है। तो अगर वो पैरेलल है, किससे पैरेलल है दोस्तों, बीसी से। तो अगर सेगमेंट पीक्यू यहाँ पे सेगमेंट बीसी से पैरेलल है तो समझ जाना कि यहाँ पे क्या लगेगा, बी पी टी थ्योरम लगेगा। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, then तब क्या होगा, then according to the B P T theorem, basic proportionality theorem, तब क्या होगा कि ये जो पॉइंट्स दिख रहे हैं आपको, ये जो सेगमेंट्स दिख रहे हैं उसका रेशियो बन जाएगा। कैसे, ये ऊपर ए है, पी है और बी है, तो ये बन जाएगा ए पी, ये सेगमेंट बन गया ए पी डिवाइड बाय यानी रेशियो क्या, P B, A P by P B, A P by P B, A Q by Q C.
ये चीज ध्यान में रखना। कैसे बन गया, दिमाग रखो क्या बोल रहा हूं मैं बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम में, कि अगर कुछ भी आपको इस प्रकार का डायग्राम दिखता है तो आपका जो भी सेगमेंट uh, रहेगा वो क्या हो जाएगा, रेशियो में कन्वर्ट हो जाएगा। That is ये एपी अपॉन पीबी हो जाएगा, यानी कि इतना टुकड़ा अपॉन इतना टुकड़ा, फिर इतना टुकड़ा अपॉन इतना टुकड़ा। देखो मैं एकदम सिंपल अलग लैंग्वेज में बता रहा हूँ, टेक्निकल लैंग्वेज में नहीं जा रहा हूँ, क्योंकि ऐसे लैंग्वेज में बहुत सारे लोगों को समझ में आता है। मैं आपको टेक्निकलिटी बताऊंगा तो थोड़ा बाउंसर चले जाएगा, लेकिन जो नॉर्मल एवरेज बच्चा होता है उसको भी समझ में आना चाहिए कि किस प्रकार, क्योंकि मेन तो रेशियो ही निकालना है यहाँ पे। तो हमने हम एक चीज सीखा कि अगर कोई भी लाइन इस प्रकार इसके लाइन से पैरेलल होगा तो उसमें बीपीटी लगेगा, जिसमें क्या हो जाएगा, ये एपी अपॉन पीबी हो जाएगा, A Q upon Q C हो जाएगा। कोई भी समझ लो, कोई भी आ, ये तो एपी जो लिखा है वो अलग भी हो सकता है, नाम तो ट्रायंगल के चेंज होते रहते हैं, लेकिन तरीका वही रहेगा। जो ये रहेगा something upon something, something upon something, यानी A P upon P B, A Q upon Q C. समझ में आ गया दोस्तों। अब इसी के ऊपर एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं लेना चाहूंगा, जो हमारा बीपीटी जो है इसी के ऊपर एक एग्जाम्पल है, ठीक है। तो समझ लो यहाँ पे थोड़ा चेंज कर रहा हूं मैं नाम, ठीक है, यहाँ पे मैं थोड़ा नाम चेंज कर रहा हूं। इसका नाम मैं रख रहा हूं डी, इसका नाम मैं रख रहा हूं ई, तो A B C D E, ठीक है। और यहां पे आपको कुछ वैल्यू दिया हुआ है कि इसका जो वैल्यू है, यानी कि ये जो वैल्यू है ये है आपका वन पॉइंट एट, इतना जो एडी का जो वैल्यू है वन पॉइंट एट है, ठीक है। अब नीचे का जो वैल्यू है वो है फाइव पॉइंट फोर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सेवन पॉइंट टू वैल्यू है, इसको मिटा दो क्योंकि अभी इसका काम नहीं है हमें, ठीक है, इसका काम नहीं है क्योंकि हम अभी एक्सरसाइज सॉल्व कर रहे हैं, माफ कीजिएगा, हम अभी क्या कर रहे हैं, एक एग्जाम्पल को सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो समझ लो आपको क्वेश्चन इस प्रकार पूछेगा, क्या पूछेगा, ये आपको डायग्राम दिया रहेगा, इसमें कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं, वैल्यूज लिखे हुए हैं, और आपको क्वेश्चन पूछेगा। क्या पूछेगा दोस्तों कि यहाँ पे एक ट्रायंगल है, इन ट्रायंगल एबीसी, इसमें बोला है कि आपको सेगमेंट जो डीई है वो बीसी से पैरेलल है। देखो सेगमेंट डीई जो है वो पैरेलल है सेगमेंट बीसी से, तो आपको बोला है फाइंड करो, फाइंड करो, क्या फाइंड करने बोला है आपको, बोला है फाइंड करो एई। ये दिख रहा है आपको ए और ई, उसके सामने कोई नंबर नहीं लिखा है, मतलब उसका जो सेगमेंट है वो पता नहीं है कितना है वो, तो वो हमें बोला है कि एई फाइंड करके दिखाओ। तो आप बोलोगे कि सर ये कैसे होगा, बहुत सिंपल है, कैसे होगा। क्वेश्चन को थोड़ा सा बाजू में रखो, सिर्फ डायग्राम देख के क्या आप आइडेंटिफाई कर पा रहे हो कि इसमें बीपीटी लगेगा? यस बिल्कुल, क्या डायग्राम देख के ही, ये उल्टा भी हो सकता है डायग्राम, ये सिंपल सीधा सीधा ट्रायंगल है, वो ट्रायंगल उल्टा भी हो सकता है, टेढ़ा भी हो सकता है, तो तो भी आइडेंटिफाई कर लोगे, क्योंकि मेन कंसेप्ट क्या होना चाहिए कि जो बेस होगा उससे एक लाइन पैरेलल होना चाहिए। तो इसमें बोला है क्लियरली कि segment D E segment B E से क्या है, पैरेलल है, बीसी से, माफ कीजिएगा ये बीसी है, ठीक है, बीसी से क्या है, पैरेलल है। तो जब ऐसा है तो उसमें क्या लगेगा, बीपीटी। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, अकॉर्डिंग टू, हम लोग एक स्टेटमेंट लिखेंगे हमारे आंसर में, देखो आंसर यहां से शुरू हो रहा है, तो according to basic proportionality theorem क्या बोल सकते हैं कि सेगमेंट if, क्या बोला है, सेगमेंट डीई अगर पैरेलल है सेगमेंट बीसी से, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ये जो एडी अपॉन डीबी है इसका एक रेशियो बन जाएगा, तो A D upon D B is equal to A E upon E C, A E upon E C बन जाएगा। अब इसमें वैल्यू पुट ऑन कर दो, जो वैल्यू हम जानते हैं वो इसमें डाल सकते हैं। हम लोग क्या जानते हैं वैल्यू, एडी का वैल्यू हम जानते हैं जो दिया हुआ है वन पॉइंट एट, तो एडी के जगह पे हम वन पॉइंट एट लिखेंगे। डीबी का वैल्यू भी हम जानते हैं जो कि है फाइव पॉइंट फोर, वो डाल दिया, is equal to A E का वैल्यू हम जानते हैं क्या नहीं, क्योंकि एई तो हमें निकालना है दोस्तों, तो एई की जगह पे हम वैसे का वैसे रखेंगे, अपॉन ईसी का वैल्यू हम जानते हैं सेवन पॉइंट टू है, ठीक है, अब हम क्या करेंगे, हमें ए ई निकालना है, तो A E will be equal to क्या हो जाएगा, ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो A E will be equal to one point eight multiply by seven point two, ठीक है, डिवाइड बाय कितना हो जाएगा फाइव पॉइंट फोर। इसका वैल्यू निकाल लो, कैलकुलेट कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। तो इसका जो आंसर आ रहा है दोस्तों वो आ रहा है टू पॉइंट फोर सेंटीमीटर। कितना आ रहा है दोस्तों, टू पॉइंट फोर सेंटीमीटर। यानी कि आपका जो ए ई आपको पूछा था, यहां पे लिख दूं साइड में, जो आपको ए ई पूछा था वो कितना आ रहा है, टू पॉइंट फोर फोर सेंटीमीटर। ऐसा बॉक्स बना दो, आंसर कर दो, खत्म। कितना सिंपल है, है कि नहीं, दो मार्क्स मिलने लायक। तो इसी प्रकार के ऊपर बी पी टी के ऊपर जितने भी क्वेश्चंस होते हैं वो फ्रेम होते हैं, कोई भी चारों में से कोई एक चीज नहीं दिया रहेगा और आपको निकालना रहेगा। बहुत सिंपल होता है। और इसी के ऊपर बहुत सारे प्रॉब्लम्स जो प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चंस है वो हमने ऑलरेडी सॉल्व करवाया है, वो आप चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। और भी इसके ऊपर है, मैं बताऊंगा। तो ये हमारा क्या हो गया, सेकंड टॉपिक खत्म होता है, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। समझ में आ गया, क्लियर है दोस्तों? ओके, अब आगे बढ़े, थोड़ा साइड हट जाओ, स्क्रीनशॉट लेना चाहोगे तो ले सकते हो। बहुत ही सिंपल है दोस्तों, अगर आप थोड़ा सा समझने की कोशिश करो तो बहुत ही ज्यादा सिंपल है, ठीक है। अब मैं इसको रफ करने जा रहा हूं दोस्तों, क्योंकि इसी के बेस पे बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम के ऊपर एक और छोटा सा थ्योरम है, उसको मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा, लेकिन उसका मतलब जरूर समझाऊंगा कि है क्या वो, क्योंकि आपको पता होना चाहिए, रिवाइज कर रहे हो तो एटलीस्ट पता होना चाहिए कि वो चीज क्या होता है। तो अभी मैं इसको मिटा रहा हूँ दोस्तों, इसको मिटा रहा हूँ, ठीक है। ध्यान से देखते रहना और जो भी इंपॉर्टेंट आपको लग रहा है स्क्रीनशॉट फटाफट से लेते जाना ता, ताकि आप लोग बाद में इसको अपने नोटबुक में नोट डाउन कर सको, ठीक है। अब थोड़ा सा ध्यान से देखना इसको। यहां पे एक और टॉपिक है जिसका नाम है बी पी टी का कन्वर्स। तो हम लोग तीसरा हेडिंग डाल रहे हैं, ठीक है। तीसरा हेडिंग क्या है हमारे लिए, that is converse. क्या है, converse of B P T, converse of B P T. अब ये है क्या कन्वर्स ऑफ बी पी टी, इसको समझने की कोशिश करो। बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम का उल्टा। तो एक डायग्राम हमने देखा था बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम में, समझ लो वही डायग्राम मैं वापस से लेता हूँ, ठीक है ना, थोड़ा सा नाम चेंज करके वापस से ले लेता हूँ। चलो ये एक ट्रायंगल समझ लो, ये एक ट्रायंगल हो गया, ठीक है ना। ट्रायंगल मेरा थोड़ा रफ बन रहा है, लेकिन आप लोग स्केल पेंसिल से ही बनाना अच्छे से, ठीक है ना। अब यहाँ पे समझ लो एक ट्रायंगल ले लेता हूँ जिसका नाम मैं लेता हूँ पी क्यू आर, और इसमें से एक लाइन को पास कर देता हूँ जिसका नाम मैं रख देता हूँ एस टी। समझ में आ गया। अब आपको इसमें समझ लो ये ट्रायंगल में, मतलब ये जो कन्वर्स ऑफ बी पी टी है इसमें होता क्या है। नॉर्मली आपके बी पी टी थ्योरम में क्या था कि आपको बोला रहता था कि ये सेगमेंट एस टी जो है क्यू आर से पैरेलल है, इस प्रकार का दिया रहता था, तब जाके आप रेशियो निकालते थे। लेकिन इसमें ऐसा बोला रहेगा कि in triangle P Q R इसमें ऑलरेडी एक रेशियो दिया रहेगा, कौन सा, P S upon S Q हो जाएगा। आप ही बताओ दोस्तों कमेंट करके, पी एस अपॉन क्या हो जाएगा, P S upon S Q, ठीक है ना, ये P S upon S Q हो जाएगा, is equal to is equal to ये साइड वाला, ये साइड वाला आपने रेशियो लिख दिया P S upon S Q. अब ये साइड में जाओ तो P T upon T R, तो ये हो गया P T upon T R. तो ये आपको दिया है, एक ट्रायंगल में ये आपको दिया है, तो अगर ये दिया है इसका मतलब क्या है, ये कब आता है, ये तभी आता है दोस्तों जब एक लाइन उसके बेस से पैरेलल हो एक ट्रायंगल के अंदर। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, अगर ऐसा है तो then segment S T जो रहेगा, ये सेगमेंट एस टी जो रहेगा वो ये क्यू आर से क्या होगा, पैरेलल होगा। ठीक है, यही है आपका converse of B P T. B P T में क्या था, ये आपको दिया हुआ होता था सेगमेंट एस टी पैरेलल अगर क्यू आर है तो ये हम लोग लिख सकते हैं, लेकिन इसमें ये दिया हुआ है तो अगर ये दिया हुआ है तो हम लोग ये लिख सकते हैं। समझ में आ रहा है? तो ये उल्टा होता है, इसके ऊपर क्वेश्चंस कम पूछने के चांसेस है, बी पी टी के ज्यादा पूछते हैं, लेकिन फिर भी इस चीज को दिमाग में रख लो। ओके, क्लियर है? तो सेगमेंट एस टी जो है पैरेलल है सेगमेंट क्यू आर से। अब आते हैं दोस्तों एक और बहुत ही बेहतरीन टॉपिक के ऊपर जिसका नाम है टॉपिक नंबर फोर। हमारे लिए टॉपिक नंबर फोर है, ऐसा आप बुक में आप देखोगे तो आपको कहीं ऐसा टॉपिक फोर टॉपिक फाइव दिखेगा नहीं, ये हमने बनाया हुआ है अपने हिसाब से ताकि ईच एंड एवरी टॉपिक्स और उसके एग्जाम्पल्स आपको एक्सप्लेन कर पाए। ठीक है, अब मैं इसको मिटा रहा हूं दोस्तों क्योंकि अब हम जा रहे हैं चौथे टॉपिक की तरफ हमारे, जिसका नाम है दोस्तों एंगल बाइसेक्टर थ्योरम। बहुत ही मजेदार और सबका फेवरेट क्योंकि बहुत ईजी है, लेकिन यार फिर भी बहुत सारे लोग नहीं कर पाते, पता नहीं क्यों, लेकिन शायद हमारे आज के वीडियो देखने के बाद क्लियर हो जाए, और शायद बहुत पहले भी मैंने वीडियोस बनाए हुए हैं तो उसके भी उससे भी क्लियर होंगे। लेकिन चलो आते हैं टॉपिक नंबर फाइव हमारा क्या नाम है, सॉरी माफ कीजिएगा टॉपिक नंबर फोर है ना, सॉरी टॉपिक नंबर फोर जिसका नाम है angle bisector angle bisector theorem. अब इसको पहले समझते हैं, बाद में इसके ऊपर एक एग्जांपल सॉल्व करेंगे। पहले एंगल बाइसेक्टर थ्योरम होता क्या है, तो इसमें भी एक डायग्राम बनेगा, एंगल बाइसेक्ट हो रहा है मतलब एक एंगल बनेगा, एक ट्रायंगल बनेगा। तो किस प्रकार से इसमें एंगल बाइसेक्ट हो रहा है, तो समझ लो यहाँ पे एक प्रकार से मैं क्या बना रहा हूँ, एक ट्रायंगल बना रहा हूँ, this is my triangle. ठीक है, अब ये ट्रायंगल के अंदर ये जो एंगल दिख रहा है आपको, ठीक है ना, ये ट्रायंगल का पहले नाम लिख देता हूं मैं A B C, this is A, this is B and this is two, ये ट्रायंगल है मेरा। अब इसमें जो ये बी वाला एंगल है इसको मैं समझ लो दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया, तो समझ लो इक्वल पार्ट में डिवाइड किया मतलब एक बीच में से लाइन सीधा सीधा जाएगा और ये पूरे को इसने क्या कर दिया, दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया। तो ये एंगल और ये एंगल क्या हो जाएंगे, दोनों सेम हो जाएंगे। तो हमने क्या किया, इन शॉर्ट एंगल को बाइसेक्ट किया। आपने एक बचपन में डायग्राम बनाना सीखा होगा ना, एंगल बाइसेक्टर, सिक्स्थ या सेवन्थ में था एंगल बाइसेक्टर। कोई भी एंगल को हम लोग किस प्रकार बाइसेक्ट करते हैं, याद दिलाऊं याद दिलाओ, समझ लो ये एंगल है, इसको आपको बाइसेक्ट करना है। तो अब यहाँ पे अपना वो डिवाइडर जिसको क्या बोलते हैं, कंपास बोलते हैं, पेंसिल लगा रहता है उसमें, इधर से एक आर्क कट करते हैं, यहाँ से एक आर्क कट करते हैं, फिर वही पॉइंट यहाँ से आर्क कट करते हैं, यहाँ से इधर कट करते हैं, ये पॉइंट मिलता है, यहाँ से इसको ज्वाइन करके लंबा खींच देते हैं, तो हो गया एंगल बाइसेक्ट। ये किया है कि नहीं बचपन में, सिक्स या सेवन स्टैंडर्ड में? तो वही सब चीज़ तो है दोस्तों यार, हर चीज़ का ना कनेक्शन होता है, लोग बस पढ़ के भूल जाते हैं। और हमारा जो चैनल का तरीका है वो ये है कि आपको इस प्रकार पढ़ाया जाए कि आपको हमेशा की तरह हमेशा की लिए याद रह पाए। तो चलो क्या बता रहा था मैं, हाँ, तो ये हो गया हमारा एक एक डायग्राम हो गया ये एंगल बाइसेक्टर का। अब यहाँ पे इसका कंसेप्ट समझो कि एंगल बाइसेक्टर थ्योरम होता क्या है। तो समझ लो एक ट्रायंगल दिया हुआ है ये वाला, इसका नाम क्या है, इन ट्रायंगल ए बी सी। क्या बोल दिया है इसमें कि ट्रायंगल ए बी सी में ये जो डी पॉइंट है, नाम लिख दिया, तो इसमें क्या है कि एंगल ट्रायंगल ए बी सी में जो मेरा एक डी पॉइंट है, ठीक है ना, क्या नाम है उसका, बी से लेके डी, ठीक है ना, तो बी डी जो है ये क्या है, एंगल बाइसेक्टर है, क्योंकि इसने एंगल को बाइसेक्ट किया है, तो ये क्या है, एंगल बाइसेक्टर है।
किसका एंगल बाइसेक्टर है, कौन से एंगल को बाइसेक्ट किया उसने, ए बी सी को, या फिर डायरेक्टली आप बी का लिख दो चलेगा। तो मैं लिखता हूं यहाँ पे एंगल ए बी सी को उसने बाइसेक्ट किया है। तो अगर ऐसा होता है कि कोई भी एक लाइन एक एंगल को बाइसेक्ट कर देता है तो वो एंगल बाइसेक्टर कहलाएगा। तो then हम लोग बोल सकते हैं कि according to angle bisector theorem, angle bisector theorem के हिसाब से क्या हो जाएगा, हम लोग कैसे लिखेंगे कि अगर कोई भी लाइन अगर एक एंगल को बाइसेक्ट करके जाती है तब क्या लिखेंगे, तब उसका भी एक रेशियो बनेगा। कैसे बनेगा देखो ध्यान से, ये जो ए है ये बी, ठीक है, यहाँ पे ब्लैक मार्कर से लिखता हूं, चलो ये जो ए है बी है, यानी ए बी, ये इसका रेशियो, ए बी का रेशियो और ये नीचे वाला बी सी का रेशियो। तो A B upon B C is equal to A B upon B C is equal to ये A D upon D C. देखो ध्यान से, ये ऐसा रेशियो बन जाता है, हमेशा याद रखना। क्या बोल रहा हूं थोड़ा सा समझ लो, कोई कोशिश करो। A B upon B C, A B upon B C बन गया, ठीक है, जो एंगल बाइसेक्ट हुआ उसके दोनों आर्म, दोनों हाथ उसके, यानी A B upon B C का रेशियो किसके बराबर हो जाएगा, ये A D upon D C के, ठीक है। कोई भी ट्रायंगल ले लो, समझ लो एक और ट्रायंगल इस प्रकार है, अब इसका नाम मैं रख दिया this is P Q, ठीक है, आर, और इसका नाम मैं रख दिया एस। तो इसका रेशियो कैसे बनेगा, कैसे बनेगा बताओ, P Q upon Q R या फिर R Q R Q upon P Q, कुछ भी आप लिख सकते हो। तो ये P Q upon Q R is equal to R S upon S R, ठीक है। तो इस प्रकार से रेशियो आप बना सकते हो। तो ये क्या कहलाएगा, एंगल बाइसेक्टर कहलाएगा, ठीक है। अब ये आपको समझ में आ गया कि एंगल बाइसेक्टर क्या होता है, किस प्रकार लिखना है कि अगर कोई भी एंगल बाइसेक्ट हो रहा है तो उसके रेशियो कैसे निकलेंगे, इस प्रकार निकलेंगे, ठीक है, दोनों आर्म और ये वाले एक दूसरे के रेशियो में लिख देना। अब समझ लो इसी के ऊपर अगर क्वेश्चन पूछता है, ये जो एंगल बाइसेक्टर थ्योरम है इसी के ऊपर समझ लो एक क्वेश्चन पूछता है, जो कि मैं आपको बता रहा हूं यहाँ पे, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इसको मिटा दूं या आप स्क्रीनशॉट लेना चाहोगे तो ले सकते हो, ठीक है। इसी के ऊपर एक क्वेश्चन पूछता हूं, जबरदस्त क्वेश्चन है एंगल बाइसेक्टर का। ले लिया स्क्रीनशॉट, चलो मैं मिटा रहा हूं अभी फटाफट से, क्योंकि एक डायग्राम बनवा के आप लोग को मैं एक क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगा, ठीक है। ध्यान से समझ लेना, अगर वो क्वेश्चन समझ में आ गया तो कोई भी एंगल बाइसेक्टर के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछेंगे तो आप आराम से उसको सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। मैं क्या करवा रहा हूं अभी, एक एग्जाम्पल करवा रहा हूं, ठीक है। चलो एक एग्जाम्पल करवाते हैं। एक डायग्राम सबसे पहले बनाना होगा हमें, इस प्रकार का समझ लो एक डायग्राम दिया, ये एक एंगल है, माफ कीजिएगा ट्रायंगल है, ये एक ट्रायंगल है। अब ये ट्रायंगल में ये जो है इसका नाम पहले मैं लिख देता हूं, जिसका नाम है P Q R, this is P Q, ये आर। अब ये एंगल are जो है ये बाइसेक्ट हो रहा है, मतलब आधा आधा हो गया, ठीक है ना। ये एंगल are क्या हो गया, बाइसेक्ट हो गया ना, आधा आधा। अब यहां पे बोला है क्वेश्चन में, पहले एक उसका वैल्यू भी दिया हुआ है, ये इतना बारह है, ये एस है, ठीक है, और ये आपका बीस है, ये साइड बीस है, ठीक है, ये ऊपर का साइड जो है पंद्रह है, ठीक है, लिख दिया। अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है आपको कि एक ट्रायंगल है, क्या बोला है कि एक ट्रायंगल है जिसका नाम है पी क्यू आर, जिसमें आपका जो आर एस जो साइड दिख रहा है, ये बीच वाला साइड आर एस, are से एस तक का जो साइड है वो एक एंगल बाइसेक्टर है। R S is angle bisector. R S क्या है? एंगल बाइसेक्टर है। किसका है? ऑफ एंगल। कौन से एंगल का है? पी आर क्यू का है, या फिर सीधा सीधा आर लिख दो, वो भी बढ़िया है। तो एंगल are का क्या है? एंगल are जो है आपका, इसका एंगल बाइसेक्टर आर एस है। तो अगर ऐसा होता है तो हम लोग क्या लगा सकते हैं? अगर ऐसा होता है तो हम लोग क्या लगा सकते हैं? हमारा अकॉर्डिंग टू कौन सा थ्योरम लगेगा इसमें? देख के ही, ये डायग्राम देख के आइडेंटिफाई कर पाओगे कि अब इसमें कौन सा एंगल लगेगा। बी पी टी लगेगा क्या? ये डायग्राम देख के सिर्फ आइडेंटिफाई कर पाओगे कि इसमें कौन सा थ्योरम लगेगा सॉल्व करने के लिए? बिल्कुल लगेगा एंगल बाइसेक्टर, क्योंकि एक एंगल को ये बाइसेक्ट कर रहा है और क्वेश्चन में बोला भी है ना कि आर एस जो है एंगल बाइसेक्टर है, बोल भी दिया क्वेश्चन में। तो यहाँ पे according to angle bisector theorem ऐसा लिखा करो, अच्छा लगता है, एंगल बाइसेक्टर थ्योरम, ठीक है, शॉर्टकट तरीके में लिख दो। According to angle bisector theorem हमारा रेशियो बनेगा। कैसा रेशियो बनेगा यहाँ पे? अकॉर्डिंगली यहाँ पे रेशियो बनेगा बहुत ही सिंपल तरीके से। क्या बनेगा दोस्तों यहाँ पे? That is ये वाला पार्ट, अभी ये एंगल है ना, इसका बाइसेक्शन हुआ है यहाँ पे, तो इसका एक हाथ इधर है आर पी और दूसरा हाथ क्या है आर क्यू, यानी कि R P upon R Q. समझ में आ रहा है? ये एंगल है ना, ये बाइसेक्ट हुआ ना, माफ कीजिएगा, एंगल जो है दो पार्ट में ये हुआ ना, तो ये एंगल का एक हाथ आर पी है, दूसरा हाथ आर क्यू है, तो R P upon R Q का एक रेशियो is equal to ये वाला सिंपल हो जाता है P S upon S Q, लिख दो यहाँ पे P S upon S Q. अगर आप ये P S upon S Q को पहले लिखोगे और R P upon R Q को बाद में लिखोगे, मतलब इंटरचेंज कर दोगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वैल्यू सेम ही आएगा। अब इसमें जो है वैल्यू डाल दो, आर पी का वैल्यू दिया आपको, यस दिया हुआ है, कहाँ गया ऊपर देखो, आर पी की जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, आर पी का वैल्यू पंद्रह है तो आर पी की जगह पे पंद्रह लिखा। आर क्यू का वैल्यू आप जानते हो दिया हुआ है बीस, तो आर क्यू की जगह पे बीस लिख दिया, is equal to P S का वैल्यू मुझे पता है क्या, देखो क्वेश्चन में, हाँ मैं बताना भूल गया कि क्वेश्चन में आपको पूछा है फाइंड एस क्यू, ठीक है ना, यहाँ पे बोला था फाइंड करो S Q, S Q will be equal to question mark, S Q आपको निकालने बोला है क्वेश्चन में, तो एस क्यू कौन सा है, ये एस और ये क्यू, यानी कि ये जो पार्ट दिख रहा है ये वाला, इसका वैल्यू निकालना है। तो कैसे निकालोगे, तो यहाँ पे आप देखोगे तो पीएस का वैल्यू पता है क्या मुझे, पीएस जो है बारह दिया हुआ है, दिख रहा है, तो पीएस के जगह पे भी बारह लिख सकता हूँ, लेकिन ये जो एसक्यू नीचे है वो मुझे पता नहीं क्योंकि वही तो निकालना है, तो एसक्यू की जगह पे एसक्यू आ जाएगा। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करो आपका आंसर आ जाएगा, तो S Q will be equal to बीस मल्टीप्लाई बाय बारह हो जाएगा, बीस मल्टीप्लाई बाय बारह अपॉन फिफ्टीन, ठीक है, तो इसका सॉल्व कर लो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, ट्वेल्व टू जा twenty four, two forty divide by fifteen, मतलब इसका जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है सिक्सटीन, ठीक है, सॉल्व करके देख लेना आपका आंसर आ जाएगा। तो आपका आंसर आया सिक्सटीन, जो भी यूनिट रहेगा, सेंटीमीटर रहेगा तो सेंटीमीटर, मीटर रहेगा तो मीटर, तो समझ लो मैंने सेंटीमीटर माना है, ये यूनिट लिखना मत भूलना, सेंटीमीटर, आधा मार्क्स कट जाएगा, तो जो भी यूनिट होगा वो लिख देना, अगर यूनिट नहीं है तो सिंपली यूनिट लिख देना, सिक्सटीन यूनिट ऐसा, U N I T unit, ठीक है, देखो कितना सिंपल है, है कि नहीं दोस्तों। तो एंगल बाइसेक्टर के क्वेश्चंस कभी भी एग्जाम में आप पूछोगे, आपको पूछा जाएगा तो आप सॉल्व कर पाओगे कि नहीं, कमेंट में बताना येस और नो, फटाफट से फटाफट से देखना। और उम्मीद करता हूं कि आप लोग इतने ज़्यादा टैलेंटेड हो कि फटाफट से आप सॉल्व करके दिखा भी सकते हो। ओके दोस्तों, अब चलेंगे हम लोग आगे बढ़ेंगे। उम्मीद करता हूं ये एंगल बाइसेक्टर का कार्यक्रम आपको पसंद आया होगा। ठीक है, चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, मतलब नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। तो ये हो गया एंगल बाइसेक्टर। ठीक है, कैसा भी पूछ सकता है, डायग्राम टेढ़ा मेढ़ा कैसे भी पूछेगा, डरना नहीं है। ठीक है, और पूरा का पूरा प्रैक्टिस सेट के ऊपर हमने कराया हुआ है, एंगल बाइसेक्टर के बहुत सारे सम्स कराए हुए हैं, जाके देख लेना। अभी मैं इसको मिटा रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि अब जा रहे हैं हम लोग हमारे पांचवें टॉपिक की तरफ। देखो बहुत बढ़िया टॉपिक है ये वाला भी, पांचवा टॉपिक है। ठीक है, चलो आ जाते हैं पांचवें टॉपिक के ऊपर। फिफ्थ टॉपिक क्या है? Property of three parallel lines and their transversal. वाह यार, ये तो मजेदार टॉपिक है। और ये डायग्राम देख के डरना नहीं, लेकिन ना डायग्राम देख के डरना नहीं, बहुत लोग डर जाते हैं। तो पांचवा टॉपिक है हमारा property of property of three parallel line. तीन पैरेलल लाइन आ जाएंगे अभी, three parallel lines and their and their transversal. डरना बिल्कुल नहीं है, बहुत सिंपल है। एंड their transversal क्या है ये, पहले इसका डायग्राम बना के आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूं। तो समझ लो तीन पैरेलल लाइन है, एक पैरेलल लाइन, ये दो पैरेलल लाइन, ये तीन पैरेलल लाइन, और ट्रांसवर्सल आठवीं में पढ़ा था लाइन और उसका ट्रांसवर्सल, तो ये उसका समझ लो ट्रांसवर्सल है, दो ट्रांसवर्सल, एक का नाम है एल, दूसरे का नाम है एम। ठीक है ना, ये रख दिया। अब यहाँ पे जो तीन लाइन है इसका नाम भी हम लोग लिख देंगे। ठीक है, पहले एरो बना लो अच्छे से। ठीक है, समझ लो ये आपके क्या हो गए, तीन पैरेलल लाइन हो गए और ये उसके ट्रांसवर्सल हो गए। ट्रांसवर्सल एक दूसरे को पैरेलल नहीं है, देखो ये थोड़ा इस तरफ जा रहा है, ये वाला इस तरफ जा रहा है, समझ में आ रहा है। और ये तीन पैरेलल लाइन है, इसका नाम समझ लो दिया हुआ है, ये है ए पॉइंट, ये बी पॉइंट, ये सी पॉइंट, और ये वाला है एक्स, वाई और ये जेड। समझ में आ गया। अब यहां पे आपको क्या करना है, तीन पैरेलल लाइन का प्रॉपर्टी क्या है और क्या फॉर्मूले बनते हैं यहाँ पे। तो अगर ऐसा दिया हुआ होता है एग्जाम में, आपको इस प्रकार का डायग्राम दिखता है, इफ क्या बोला होता है कि समझ लो एक लाइन है, इसका नाम क्या है ए एक्स, ये वाले लाइन का नाम ए एक्स है, दूसरे वाले का बी वाई है, तीसरे वाले का सी जेड है, दिख रहा है A X B Y C Z. तो समझ लो पहला वाला ए एक्स जो लाइन है वो पैरेलल है दूसरे वाले से जिसका नाम है बी वाई, और दूसरा वाला भी जो बी वाई है वो भी पैरेलल है तीसरे वाले से जिसका नाम है सी जेड। तो अगर ऐसा होता है कि तीन तीन लाइन आपस में जब पैरेलल दिए होते हैं तो हम हमें क्या करना होता है, एक रेशियो बनाना होता है। तो then according to this property हमारा रेशियो क्या बन जाएगा, बन जाएगा दोस्तों A B upon B C. देखो ध्यान से क्या बन जाएगा, A B upon B C is equal to A B B C से हो गया और ये एक्स वाई वाई जेड से हो जाएगा, X Y upon Y Z. कितना सिंपल है दोस्तों, यही बन गया रेशियो। क्या बन गया, A B upon B C is equal to X Y upon Y Z. यही इसका प्रॉपर्टी है, कभी भी याद रखना। थ्री पैरेलल लाइन रहेंगे तो ये जो भी पैरेलल लाइन, ये टेढ़ा भी हो सकता है, लेकिन जहां पे वो ट्रांसवर्सल है उसके हिसाब से लेना है आपको। तो ये ट्रांसवर्सल है आपके दो लाइन, तो ये A B upon B C हो जाएगा, X Y upon Y Z हो जाएगा। लोग गलती ये कर देते हैं, ऐसा लिख देते हैं A X upon B Y हो जाता है, लेकिन ये गलत हो जाएगा, आपको ध्यान में रखना है। दो ही तो रेशियो बनेगा, ए बी का बी सी से बनेगा, एक्स वाई का वाई जेड से बनेगा, वो लिख दो। थ्री पैरेलल लाइन का यही प्रॉपर्टी है और इसी के बेस पे समझ लो कोई एग्जांपल अगर आपको पूछेगा तो आप उसको इजीली सॉल्व करके दिखा सकते हो। तो अभी मैं इसको मिटा रहा हूं क्योंकि अभी इसी के ऊपर ऐसे ही डायग्राम बना के एक आपको एग्जाम्पल सॉल्व करवाऊंगा रियल लाइफ, ताकि आपको एग्जाम में अगर इस प्रकार के क्वेश्चंस पूछेंगे तो आप उसको ईजिली सॉल्व करके दिखा सकते हो। ठीक है, इसको स्क्रीनशॉट ले लो अगर आप लेना चाहते हो तो, क्योंकि अभी इसी के ऊपर एक एग्जाम्पल मैं कराने वाला हूँ, ध्यान से देख लेना दोस्तों। मिटाओ चलेगा? चलो इसको मैं रफ कर रहा हूँ दोस्तों, एक बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल आया हूं आपके लिए। ओके चलिए पहले मैं एग्जाम्पल ड्रॉ कर लेता हूं, डायग्राम क्या है उसके हिसाब से मैं ड्रॉ कर लेता हूं। तो समझ लो आपको एक डायग्राम यहाँ पे दिया हुआ है, बहुत ही बेहतरीन है, ठीक है ना। यहाँ पे इस प्रकार से एक ट्रांसवर्सल्स है, इस प्रकार से एक ट्रांसवर्सल है, ये ट्रांसवर्सल है और क्या बोला था, तीन पैरेलल लाइन होना चाहिए। तो इसके बीच में तीन पैरेलल लाइन है, एक, ये दो, ये तीन, हो गया ना तीन पैरेलल लाइन। तो सीढ़ी जैसा दिख रहा है कुछ, तो एग्जाम में ऐसे बड़े बड़े सीढ़ी आ जाते हैं तो लोग डर जाते हैं, और यहाँ सीढ़ी आ गया, सीढ़ी सीढ़ी क्या है, लैडर जैसा दिख रहा है ना, सीढ़ियाँ चढ़ते हैं जो, तो उसके ऐसा दिख रहा है। लेकिन मेन इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आपके दिमाग में क्या होना चाहिए कि आइडेंटिफिकेशन आना चाहिए। ये डायग्राम को देख के आप आइडेंटिफाई कर पा रहे हो क्या कि ये कौन सा वाला प्रॉपर्टी है फिर कौन सा वाला थियरम है। सिंपल सी बात है, तीन लाइन सीधा सीधा दिख रहा है, मतलब तीन लाइन एक दूसरे को पैरेलल है, मतलब कौन सा प्रॉपर्टी लगेगा इसमें, थ्री पैरेलल लाइन का प्रॉपर्टी का लगेगा। उसका फॉर्मूला लगा दो, सॉल्व कर दो, आंसर निकाल दो, खत्म बात, मार्क्स लो और घर पे जाओ, खुश रहो <laughs> है कि नहीं। तो ये सब चीजें। तो इसका पहले मैं ये नामकरण कर देता हूँ, क्या क्या नाम है इसका, ए सी ई, ठीक है, ओके, और ऊपर का B D E, B D मतलब A B C D E F, ठीक है, A B C D E F, ये तीन लाइन हो गए। पहला लाइन ए बी है, दूसरा लाइन सी डी है, तीसरा लाइन ई एफ है, ठीक है, और ये दोनों उसके ट्रांसवर्सल है एल और एम। तो क्वेश्चन आपको क्या पूछा है यहाँ पे कि एक फिगर है, ये ये फिगर है, इन फिगर समझ लो, इसमें आपको क्वेश्चन पूछा हुआ है कि इसमें जो ए बी का जो लाइन है वो पैरेलल है दूसरे वाले के साथ, क्या नाम है, A B is parallel to C D, और ये सी डी भी जो है वो पैरेलल है किससे, ई एफ से। तो A B parallel to C D और E F C D parallel to E F, यानी तीनों एक दूसरे को आपस में क्या है, पैरेलल है। तो आपको क्वेश्चन ये पूछा है कि अगर ऐसा है तो आप फाइंड करके बताओ, फाइंड एक्स। अब इसमें एक्स किधर है, ये वाला जो पोर्शन है वो आपका एक्स है। यहाँ पे आपको डायग्राम में दिया हुआ है कि ये एक्स है आपका, डायग्राम ऐसा बोल के रखा है कि ये एक्स है, मतलब सीई का जो डिस्टेंस है, सीई का जो डिस्टेंस है वो एक्स है, तो आपको वो निकालना है। तो आपको एक्स निकालना है। और एक और चीज पूछा है उन्होंने, क्या पूछा है, and A E, find X करो, एक्स निकालो और एई भी निकालो। हम लोग निकालेंगे दोनों, टेंशन मत लो। फाइंड एक्स एंड एई। तो कैसे निकालोगे, सॉल्व करते हैं यहाँ पे, कैसे निकालोगे। तो सबसे पहले आपके दिमाग में ये आना चाहिए कि भाई कौन सा थ्योरम लगेगा, कौन सा प्रॉपर्टी लगेगा, वो आइडेंटिफाई कर लो, क्या कौन सा लगेगा। सिंपल सी बात है, इसमें आप देखोगे अगर ध्यान से तो हमारा तीन लाइन पैरेलल है, और जब भी तीन लाइन पैरेलल होता है तो हम लोग क्या लिखते हैं, according to according to three line parallel property, three line parallel property बोल लो, थ्योरम बोल लो, जो बोलना है बोल लो, उसके अनुसार क्या होता है हमारा, उसके अनुसार एक रेशियो बनता है। क्या रेशियो बनेगा, ध्यान लगा के देखो, रेशियो क्या बनेगा यहाँ पे, बहुत ही सिंपल सी बात है। यहाँ पे रेशियो बनेगा ये वाला, A C by C E, A C upon C E, A C upon C E is equal to B D by D F, B D by D F. यही रेशियो है ना, जैसे मैंने बोला उसमें भी देखा था हम लोग ने, तीन लाइन थे तो क्या था वो, एक रेशियो बना था हम लोग का, उसका नाम क्या था, A B by B C था, is equal to X Y by Y Z था। यहाँ पे भी पहला कौन है, ए है ना पहला, यहां से शुरुआत होगा, नहीं तो आप बोलोगे कि सर आपने ऊपर का क्यों नहीं लिखा पहले, ठीक है, तो लिख सकते हो, कोई परेशानी नहीं है। B D by D F अगर लिख लो सबसे पहले, देखो यहाँ पे अगर यही चीज को मैं, आप बोलोगे कि सर आपने पहले A C by A C by C E लिखा और बाद में B D by D F लिखा, तो मैं अगर इसको लिख दूं पहले पहले ऊपर का ले लूं B D by D F, B D by D F ले लूं और is equal to फिर नीचे आ जाऊं ए सी बाय सी ई करूं, तो दोनों का मतलब अलग अलग हो जाएगा क्या? आप देखो दोनों सेम ही है, वन is equal to one है, तो चाहे मैं वन इधर रखूं चाहे मैं वन इधर रखूं, दोनों का मतलब तो सेम ही है। समझ में आ रहा है? जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे ये थ्री माइनस थ्री है और यहां पे मैं लिखता हूं फोर माइनस फोर, तो दोनों का मतलब तो सेम ही है, तो सेम यहां पे भी वही है, एसी बाई सीई पहले लिखो या फिर बाद में लिखो, बात एक ही है, ठीक है। तो चलो मैंने एक लिख लिया। अब इसमें मुझे निकालना क्या है, आप देखोगे तो एक्स निकालना है, तो एक्स एग्जैक्टली है क्या, सीई है ना, सीई मतलब एक्स है, तो सबसे पहले जो वैल्यू मुझे पता है वो डाल दो। क्या वैल्यू मुझे पता है, आप देखोगे अगर ध्यान से थोड़ा सा, ठीक है, एक सेकंड, ठीक है, थोड़ा ध्यान से देखोगे अगर, एसी का वैल्यू मुझे पता है क्या? हाँ, मैंने आपको नंबर नहीं लिखे ना, सॉरी माफ कीजिएगा, मैंने नंबर्स नहीं लिखे, तो इसमें वैल्यू सब दिए हुए, ये आठ है, ये चार है, ठीक है, ये बारह है, ठीक है, ये नंबर्स आपको क्वेश्चंस में ही दिए हुए हैं, मतलब इसके वैल्यू दिए हुए हैं। तो एसी का वैल्यू कितना है देखो पहले, एसी का वैल्यू बारह है, एसी की जगह पे बारह लिख दिया। सीई का वैल्यू कितना है, एक्स है, तो एक्स लिख दिया। बीडी का वैल्यू कितना है, बीडी का वैल्यू है आठ, आठ लिख दिया उसके जगह पे। डीएफ का वैल्यू है चार लिख दिया। हमें क्या चाहिए, एक्स चाहिए, तो x will be equal to twelve multiply by four divide by eight, twelve four जा, ट्वेल्व फोर जा कितना होता है, भूल गया <laughs> फोर्टी एट, ठीक है, तो x is equal to six. देखो आप लोग के साथ भी होता होगा ऐसा, कभी कभी छोटा छोटा टेबल भी कभी कभी आ, क्या आ, क्या होता है, ऐसा होता है यार, इतने सारे हम लोग चीज़ें पढ़ाते हैं यार, आपको तो मैं हर सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ, तो पूरा दिमाग में chemistry, biology, physics, science, maths, history, geography, civics, political science सब घूमता होता है एक ही साथ, ठीक है। तो x is equal to six आ गया यहाँ पे, लेकिन आपका पूरा आंसर आ गया क्या, x is equal to six? नहीं, x is equal to six आपने सिर्फ एक आंसर निकाला, लेकिन आपको ए ई भी निकालना है। तो ए ई आप देखो, ए ई निकालने के लिए ये ए ई क्या है, पूरा है, तो उसको अलग से मैं निकालू क्या ए को? नहीं, आप देखो अगर दिमाग लगाओगे तो ए ई मतलब ये पूरा डिस्टेंस, यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस, तो यानी कि अगर मैं ए ई निकालना चाहता हूं तो ये ए सी को और सी ई को आपस में प्लस कर दूं तो आ जाएगा, यानी ए ई का मतलब है A C plus C E, A E का मतलब क्या है, ए सी प्लस सी ई, ये ए को सी का जो डिस्टेंस है उसको और ये सी ई का डिस्टेंस है दोनों को प्लस कर दो, यानी कि ट्वेल्व प्लस एक्स, तो ट्वेल्व प्लस एक्स कर दूंगा तो आपका आंसर आ जाएगा। तो एक्स क्या निकाला आपने सिक्स, यानी कि twelve plus six is equal to eighteen, तो आपका ये जो ए ई है वो आ गया एटीन सेंटीमीटर। जो भी सेंटीमीटर रहेगा, मीटर रहेगा, जो भी है वो डाल देना। कितना सिंपल है।
है कि नहीं दोस्तों? तो ये है हमारा प्रॉपर्टी किसका, थ्री पैरेलल लाइंस का और उसके ट्रांसवर्सल का और उसके बेस पे एग्जाम्पल। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। अब आपको एक चीज बता दूं, इसी के रिलेटेड बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमने प्रैक्टिस सेट में सॉल्व करवाए हैं। तो अभी इसके पहले थोड़ा सा मैं वापस से फ्लैशबैक में जाना चाहूंगा। आपको याद होगा कि इसके पहले मैंने बी पी टी कराया, बी पी टी का एग्जाम्पल करवाया करवाया कन्वर्स पढ़ाया, उसके बाद हमने एंगल बाइसेक्टर किया, उसका भी एग्जाम्पल पढ़ा, और उसके बाद ये थ्री पैरेलल लाइन का प्रॉपर्टी पढ़ा और उसका भी एग्जाम्पल पढ़ा। तो ये जितने भी चीजें पढ़े हैं उसके ऊपर पूरा का पूरा एक प्रैक्टिस सेट बेस है। एक ही प्रैक्टिस के अंदर इतने सारे टाइप के क्वेश्चन है और वो प्रैक्टिस सेट का नाम है दोस्तों practice set number one point two, और ये हमने पूरा का पूरा ऑलरेडी सॉल्व करवाया हुआ है। तो अगर आप पूरा प्रैक्टिस सेट अच्छे से देखना चाहते हो और इसी प्रकार के बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करते हुए देखना चाहते हो और प्रैक्टिस करना चाहते हो तो हमने ये प्रैक्टिस सेट करवाया हुआ है। तो प्लीज जाइए, आप जाके देख सकते हो, पूरा डिटेल में सॉल्व किया हुआ है हमने। बहुत पहले, लगभग सिक्स मंथ एक साल हो गए आसपास, हमने इतने मेहनत करके पहले ही सब वीडियोस बना के रखे हुए, तो प्लीज वहां से चेक कर सकते हो। ये तो हमारा रिविजन है ना, ऑलरेडी सब पढ़ा दिया है हम लोग ने, सब कंप्लीट हो चुका है हमारा, लेकिन हम क्या करवा रहे हैं, आपको रिवाइज करवा रहे हैं ताकि आपको ये सब चीज दोबारा याद आ जाए, ठीक है। तो आप वहां से देख सकते हो। तो यहाँ पे होता है हमारा practice set number one point two complete. उम्मीद करता हूं ये चीज आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। चले आगे बढ़े, इसको मैं रफ करता हूं, ठीक है। अब इसको मैं रफ करके हम जाते हैं हमारे अगले टॉपिक के ऊपर और देखते हैं कि अगला टॉपिक क्या है। तो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है बहुत ही बेहतरीन एक टॉपिक है, आपको मजा आएगा करने में। देखो बहुत सिंपल हो रहा है अभी थोड़ा सा और, लेकिन आपको मजा आएगा, ध्यान से देख लेना इसको, थोड़ा सा ध्यान से देखोगे तो आपको मजा आएगा, ठीक है। आपने उम्मीद करता हूँ स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, मैं थोड़ा साइड हटा नहीं, लेकिन थोड़ा सा पीछे जाके स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है, और आप बाद में उसको नोट डाउन कर सकते हो, ठीक है। चलिए चलिए मैं रफ कर दिया इसको। अब आते हैं हमारे कौन से नंबर पे, क्या नंबर है इसका भाई, छठा नंबर है, सिक्स्थ नंबर है हमारे सिक्स्थ टॉपिक। देखो ये चैप्टर के अंदर छठे टॉपिक पे आ गए हम लोग, मतलब इतने सारे टॉपिक्स पढ़ा दिया, उसका एग्जांपल भी सॉल्व करवा दिया, सब कुछ रिवाइज करवा रहा हूं। और इसका नाम है दोस्तों similar triangle. Similar triangle, वाह क्या टॉपिक है, नाम में ही सिमिलैरिटी है चैप्टर के, तो सिमिलर ट्रायंगल तो आना ही था। अब ये होता क्या है, तो इसमें होता यह है कि इसमें ना बहुत सारे टाइप के टेस्ट होते हैं। टेस्ट क्या होता है मैं बताऊंगा, पहले सब इमेजिन करो, समझ लो एक ट्रायंगल है, ठीक है, और एक दूसरा ट्रायंगल है, ठीक है, छोटा बनाता हूं, एक एक बड़ा ट्रायंगल एक छोटा ट्रायंगल समझ लो, ठीक है। एक का नाम मैं दे देता हूं समझ लो ए बी सी, ठीक है, एक का नाम दे दिया ए बी सी, दूसरे का नाम मैं दे दिया यहाँ पे पी क्यू आर, ठीक है ना, इसका नाम दे दिया मैं पी क्यू आर। तो समझ लो कि यहाँ पे दो ट्रायंगल है, ठीक है ना, दो ट्रायंगल है, लेकिन मैं बोलूंगा कि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है। सिमिलर का मतलब क्या होता है, सेम सेम, ठीक है, दोनों सेम सेम लेकिन इक्वल नहीं। देखो हमको एक कंफ्यूजन आपको शायद मन में होगा, सिमिलर और इक्वल ये दो अलग अलग चीज है, सेम होना और बराबर होना ये अलग अलग चीज है। जैसे मैं बोलूंगा कि टू प्लस टू बराबर चार, ठीक है, ये हो गया टू प्लस टू बराबर चार, यानी टू प्लस टू जो है वो इक्वल टू फोर आ रहा है, ठीक है। लेकिन सिमिलर का मतलब क्या होता है कि चार जैसा कुछ दिखने वाला चीज, तो उसको आप लोग बोलेंगे सिमिलर। तो यहां पे ये जो ट्रायंगल है वो एक दूसरे को सिमिलर है कि नहीं वो हमें पता लगाना है। तो उसके लिए बहुत सारे टेस्ट बने, तो हम लोग बारी बारी से क्या करेंगे, एक एक करके टेस्ट पढ़ेंगे। तो सबसे पहला जो टेस्ट है वो है ए ए ए टेस्ट। अभी ए ए टेस्ट का मतलब क्या होता है, देखो बारीकी से समझो। A for angle, A for angle, A for angle, angle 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 test पढ़ाया हुआ है बहुत पहले, ये तो रिवाइज करवा रहा हूं, आपको याद होगा। तो एंगल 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 टेस्ट यानी कि यहाँ पे तीन एंगल अगर सेम होते तो समझ लो ये पहला एंगल मेरा ए पी के बराबर है, जो भी एंगल होगा समझ लो ये सत्तर डिग्री है तो ये भी समझ लो सत्तर डिग्री होगा। दूसरा एंगल बी जो है वो समझ लो क्यू के बराबर होगा, यानी कि अगर समझ लो तीस डिग्री है तो ये भी तीस डिग्री होगा। और तीसरा एंगल जो सी है वो समझ लो आर के बराबर होगा। तो ये केस में हम लोग कैसे लिखेंगे कि angle A is congruent to angle P. Angle A किसके बराबर है, कॉन्ग्रुएंट मतलब बड़ा बराबर, सेम सेम, ठीक है ना। Angle A congruent to angle P है, पता है ना कॉन्ग्रुएंट का सिंबल इस प्रकार बनाते हैं आप लोग, इक्वल के ऊपर ऐसा सुला हुआ एस बना देगा, ये सब पढ़ा हुआ है आपने। तो एंगल ए पी के बराबर है, एंगल बी किसके बराबर है, कॉन्ग्रुएंट है एंगल क्यू के, ठीक है। और एंगल सी यहां पे कॉन्ग्रुएंट है एंगल are से। तो जब ऐसा होता है कि कोई दो ट्रायंगल के अंदर तीनों के तीनों एंगल एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट करते हैं, तो हम लोग लिख सकते हैं कि वो जो ट्रायंगल है, पहला ट्रायंगल का नाम क्या है, ट्रायंगल एबीसी, और दूसरा जो ट्रायंगल का नाम है ट्रायंगल पी क्यू आर, ये दोनों एक दूसरे को क्या है, सिमिलर है। और सिमिलर के लिए सिर्फ ऐसा सुला हुआ एस बना देने का। तो इसका मतलब क्या हो गया कि triangle A B C is similar to triangle P Q R. लेकिन जब वो सिमिलर होते हैं तो कुछ रीजन के वजह से होते हैं। तो क्या उसका कारण है, क्या रीजन है, तो रीजन है एंगल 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 टेस्ट। तो हम लोग ऐसा लिखेंगे कि ये दोनों ट्रायंगल एक दूसरे से सिमिलर है। क्यों सिमिलर है? क्योंकि इसके तीनों एंगल सेम है, तीनों एंगल कॉन्ग्रुएंट है। तो हम लोग लिखेंगे the triangle A B C is similar to triangle P Q R by angle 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 test. हम लोग ऐसा लिखेंगे। समझ में आ गया? तो ये था हमारा पहला टेस्ट जिसका नाम था एंगल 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 टेस्ट। समझ में आ गया? समझ में आ गया? तीनों एंगल, तो उसको बोलते हैं हम लोग एंगल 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 टेस्ट। तो इस प्रकार के इसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, मैं आपको करवाऊंगा छोटे मोटे क्वेश्चंस, और किस प्रकार के प्रैक्टिस सेट में आपको मिलेंगे इस प्रकार के क्वेश्चन, तो आप समझ जाओगे, ठीक है। तो ये हो गया पहला, इसको मैं मिटा रहा हूँ, स्क्रीनशॉट लेना चाहोगे ले सकते हो, ठीक है। अब दूसरे टेस्ट पे आते हैं, कौन सा है देखते हैं, इसको मैं मिटा रहा हूँ। थोड़ा फास्ट भी जा रहे हैं दोस्तों, क्योंकि हम चाहते हैं कि कम समय में आपको ज्यादा अच्छी चीजें दे पाए, ठीक है ना, क्योंकि टाइम का वैल्यू मुझे पता है दोस्तों, ठीक है ना। मैं ऐसा फालतू जैसा तीन तीन चार चार घंटे का नहीं बना सकता, बहुत सारे लोग बनाते हैं दोस्तों, लेकिन हमारा कुछ तरीका अलग है, ठीक है। हम आपके टाइम के और आपके डेटा, जो इंटरनेट पैक है ना आपका, बहुत सारे लोग के घर पे वाईफाई है, चलो अलग बात है, लेकिन बहुत सारे लोग आज भी ऐसे हैं जो मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं, मोबाइल के इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं, और आजकल तो डेटा भी महंगा हो गया है कि नहीं, तो कम समय में ज़्यादा चीज़ अच्छे से दे सके, ठीक है। चलो सेकंड वाले आते हैं, ठीक है।
क्या बोल रहा था मैं, सेकंड वाला, हाँ दूसरा टाइप का एक और टेस्ट है जिसका नाम है एस ए एस, सास सास बहू वाला आ गया, सास <laughs> सास नहीं है, यहाँ पे इसका नाम होता है S for side, A for angle, S for side, मतलब साइड एंगल साइड टेस्ट। तो क्या हो जाएगा, दो ट्रायंगल है समझ लो यहाँ पे, ठीक है ना, एक ट्रायंगल इस प्रकार हो गया, थोड़ा रफ डायग्राम बना रहा हूँ, और एक और छोटा सा ट्रायंगल बना लेता हूँ यहाँ पे, चलो बड़ा बना देता हूँ, ठीक है। ये हो गया दूसरा ट्रायंगल, नाम रख देते हैं फटाफट से A B C, A B C, दूसरे वाले का नाम रख देते हैं यहाँ पे पी क्यू आर, ठीक है। अब हाँ एक और चीज, सॉरी मैं दोस्तों मैं आपको बताना भूल गया, इसके पहले जो हमने एंगल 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 टेस्ट देखा तो उसमें हमने देखा दोस्तों किस प्रकार ये दो ट्रायंगल जो थे, माफ करना मैं थोड़ा बताना घाई में भूल गया, तो हमारा ये एबीसी था, थोड़ा सा इसको ध्यान से वापस से देख लो, एबीसी था और दूसरा वाला क्या था, पी क्यू आर था। तो यहाँ पे जो हमने प्रूफ कर दिया, हमने क्या प्रूफ कर दिया कि ये दोनों जो ट्रायंगल है आपस में सिमिलर है। तो जब ऐसा प्रूफ हो जाता है कि ये दोनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर है तो क्या हो जाता है, उसके जो साइड होते हैं ना वो रेशियो बन जाते हैं। कैसे, ये ए बी का साइड, ये वाले ट्रायंगल का, अब इसका ये वाला साइड और इसका भी ये वाला साइड क्या बन जाएंगे, रेशियो बन जाएंगे। तो A B by P Q हो जाएगा is equal to ये वाला A C upon P R बन जाएगा, ठीक है, और is equal to नीचे वाला भी B C upon Q R बन जाएगा। तो ऐसा ये चीज ध्यान में रखना है कि जब भी दो ट्रायंगल आपस में सिमिलर हो जाते हैं तो वो क्या हो जाते हैं, एक दूसरे के सिमिलैरिटी के रेशियो के हिसाब से उसके साइड बन जाते हैं। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। वैसे इसमें भी करके बताऊंगा, वो चीज आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। क्लियर है, रफ करें, चलो इस पे आ जाते हैं। अब जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि समझ लो दो ट्रायंगल है, अब दो ट्रायंगल में यहाँ पे क्लियर कट बोला हुआ है कि ये समझ लो एक वन वन है, इसका इसका वैल्यू वन पॉइंट फाइव है, वन पॉइंट फाइव, ये आपका टू है, ये थ्री है, ठीक है, और ये एक एंगल जो है ये दोनों एक दूसरे को सिमिलर है। तो यहाँ पे एक चीज़ पता चल गया कि एंगल बी जो है एंगल क्यू से कॉन्ग्रुएंट है, दिख रहा है ना, ये एक लाइन एक लाइन, ऐसे आइडेंटिफिकेशन हो जाता है, ऐसा दो लाइन भी होता है तो आइडेंटिफिकेशन हो जाएगा। तो एंगल बी एंगल क्यू एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट है। अब आप एक चीज देखोगे, अगर मैं इसका रेशियो निकाल लूं, पहले रेशियो निकालता हूं, देखो ए बी को पी क्यू से डिवाइड करो, A B upon P Q, यानी कि मैंने ये वाले ट्रायंगल का ये साइड लिया और ये वाले ट्रायंगल का भी ये साइड लिया, यानी A B upon P Q लिया, तो इसका वैल्यू कितना आएगा, ठीक है, वैल्यू आएगा कुछ तो कितना आएगा बताऊंगा। लेकिन अगर उसको मैं बराबर कर दूं हमारे ये बी सी को क्यू आर से, दूसरे वाले भी साइड ले लिया B C upon Q R, तो इसका जो रेशियो है वो रेशियो जो बनेगा वो सिमिलर बनेगा। कैसे रेशियो बनेगा, ये बनेगा टू बाय थ्री। कैसे बनेगा, अब जैसे कि आप जानते हो कि ए बी का value, A B upon P Q का वैल्यू कितना है, ए बी का वैल्यू वन, पी क्यू का वैल्यू है वन पॉइंट फाइव। देखो थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करो, थोड़ा क्रिटिकल है लेकिन समझ में आ जाएगा। ए बी का वैल्यू वन है, पी क्यू का वैल्यू वन पॉइंट फाइव है, one upon one point five हो गया, ठीक है, is equal to ये बी सी कितना है, कहाँ गया, सॉरी, हाँ बी सी कितना है टू, क्यू आर कितना है थ्री, तो टू बाई थ्री। तो क्या ये दोनों अलग अलग है, मैं आपको पूछ रहा हूं कि क्या ये दोनों इक्वल नहीं है क्या? मैं बोलूंगा यस इक्वल है। क्यों? क्योंकि अगर मैं इसको टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये भी हो जाएगा one multiply by two two, और नीचे का one point five multiply by two मतलब थ्री, तो ये भी हो गया two by three equal to two by three, यानी कि दोनों एक दूसरे को सिमिलर है। सिमिलर, इक्वल नहीं बोल रहा हूं, सिमिलर, सिमिलर का मतलब समझ में आ रहा है, तो दोनों एक दूसरे को सिमिलर है, इसका मतलब क्या है, दोनों का जो रेशियो आ रहे हैं वो लगभग इक्वल आ रहे हैं। इसका मतलब हमारा जो साइड है दोस्तों, हमारा जो साइड है, कौन कौन सा साइड, ए बी का, ये जो पी क्यू का जो साइड है वो सेम है, सिमिलर है, ठीक है। क्या बोल रहा हूं मैं कि ये जो ए बी है ये भी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा किससे, पी क्यू से, और ये जो बी सी है वो क्यू आर से कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों का रेशियो जो है वो सिमिलर आ रहा है, और जब ऐसा होता है तो यहाँ पे जो ट्रायंगल है मेरा, जिसका नाम है ट्रायंगल ए बी सी, ये सिमिलर हो जाएगा ट्रायंगल दूसरे वाले के साथ जिसका नाम है ट्रायंगल पी क्यू आर। कौन से एंगल, माफ कीजिएगा, कौन से टेस्ट से प्रूव हो रहा है कि कौन से टेस्ट से ये दोनों सिमिलर है? तो हमने देखा एक साइड, दूसरा साइड और एक एंगल। तो जब दो साइड और एक एंगल होता है तो सास बन जाते हैं, साइड एंगल साइड। तो साइड एंगल साइड टेस्ट ये प्रूव होता है, साइड एंगल साइड टेस्ट से ये प्रूव होता है कि ये दोनों ट्रायंगल आपस में क्या है, सिमिलर है। और जब ये सिमिलर रहेंगे तो इसका रेशियो भी बन जाएगा A B upon P Q, B C upon Q R is equal to A C upon P R. समझ में आया? क्लियर है? आगे बढ़े, तीसरे टाइप के टेस्ट के ऊपर जाते हैं, बहुत ही मजेदार, मजा आ रहा है कि नहीं? ठीक है, इसी के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस बहुत ईजी होते हैं, बस आपको आइडेंटिफाई करना होता है कौन सा टेस्ट इसमें आएगा, ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछते हैं। इसको मैं बिटा रहा हूं दोस्तों क्योंकि अभी तीसरा टाइप का टेस्ट है एक और बेहतरीन, उसके ऊपर हम लोग जाएंगे। ओके, तो एक और टाइप का टेस्ट है दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन है, जिसका नाम है, ठीक है आप देखना अभी मैं अभी डायरेक्ट लिखूंगा। तीसरा जो टाइप का टेस्ट है इसका नाम है दोस्तों S S S triple S test. अब आप बोलोगे कि सर ये तो बहुत सिंपल है, साइड साइड साइड, जैसे एंगल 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 था, जैसे ये साइड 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 है। तो समझ लो एक डायग्राम बना रहा हूं, यहाँ पे दो ट्रायंगल है, ठीक है ना, ये एक ट्रायंगल हो गया, ये एक ट्रायंगल हो गया। इसका नाम हम कुछ भी रख देते हैं, let suppose इसका नाम मैं रखता हूँ ए बी सी, और बाजू वाले का जो नाम है वो रख देता हूँ मैं एक्स वाई जेड। इसमें आपका समझ लो ये ए सी ये एक्स वाई से कॉन्ग्रुएंट है, ठीक है, ये ए बी जो है वो वाई जेड से कॉन्ग्रुएंट है, और ये बी सी जो है ये इससे कॉन्ग्रुएंट है, ठीक है। दिख रहा है क्लियरली कॉन्ग्रुएंट कॉन्ग्रुएंट तो आपको नजर आ रहा होगा, बहुत ही सिंपल सा चीज है, ठीक है। अब यहाँ पे, ठीक है, एक चीज आपको ध्यान में रखना है, तो ये ठीक है, अभी देखो यहाँ पे ध्यान में रखना, माफ कीजिएगा दोस्तों, जैसा मैं आपको बहुत पहले बता चुका हूँ, थोड़ा सा हेल्थ इश्यू है उसके वजह से, लेकिन बाकी सब चीज़ें सिमिलर है, तो आप देख लो इसको अच्छे से। तो मैं आपको एक चीज़ बता रहा था, देखो ध्यान से, ये दोनों ट्रायंगल में आपको क्या नजर आ रहा है कि ये जो साइड एसी दिख रहा है, ये जो एसी साइड दिख रहा है, एसी एक्स वाई से क्या होगा, क्या होगा, कॉन्ग्रुएंट है, एक लाइन एक लाइन कॉन्ग्रुएंट दिख रहा है ना, ये यहाँ पे एक लाइन दिया हुआ है, इसका मतलब सिंपल सी बात है। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, थोड़ा सा देखो अभी एनर्जी लेवल डाउन हो गई, इसके लिए आपको थोड़ा आवाज कम हो गया, लेकिन कोशिश कर रहे हैं दोस्तों। चलो वापस से आते हैं फॉर्म में। ये एसी एक्स वाई, तो ये एसी जो है वो कॉन्ग्रुएंट है किससे, एक्स वाई से। दूसरा ये ए बी जो है ये वाई जेड से कॉन्ग्रुएंट है, और तीसरा ये बी सी जो है ये एक्स जेड से कॉन्ग्रुएंट है, यानी कि तीन तीन साइड एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट है। तो जब तीन साइड एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट है तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ये दोनों ट्रायंगल क्या है, सिमिलर है, यानी ट्रायंगल ए बी सी एक similar to triangle X Y Z, यानी कि ए बी सी जो है ट्रायंगल वो एक्स वाई जेड से सिमिलर है। क्यों सिमिलर है, कौन से टेस्ट से सिमिलर है, तो तीन साइड इक्वल है, यानी कि by S S S S test से, सॉरी चार एस बोल दिया, तीन ही एस है, तो बाय एस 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 यानी साइड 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 टेस्ट ये क्या हो गए दोस्तों, कॉन्ग्रुएंट हो गए। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज़ बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया दोस्तों। एक छोटा सा और एक टेस्ट है दोस्तों जो अक्सर पूछता तो नहीं है लेकिन फिर भी मैं बता देता हूं। इसको पहले आप स्क्रीनशॉट लेना चाहोगे तो ले सकते हो, मैं इसको मिटा दूं, तब तक मैं आपको दूसरा एक और छोटा सा टेस्ट है वो बता देता हूं, फिर इसके ऊपर हम लोग एग्जाम्पल्स को सॉल्व करेंगे। ठीक है, चले हम लोग आगे बढ़े, इसको मिटा दूं। चलिए अब थोड़ा सा ध्यान दो, छोटा सा टेस्ट है जो पूछता नहीं है लेकिन मैं आपको बताना जरूरी समझता हूं इसको, क्योंकि अगर बाई चांस एग्जाम में आ गया तो आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं रहेगा। तो एक है छोटा सा डबल ए टेस्ट। अब डबल ए टेस्ट नाम से थोड़ा आइडेंटिफिकेशन हो जाएगा, डबल ए का मतलब दो एंगल, तो समझ लो कोई भी दो ट्रायंगल है, ठीक है ना, दो ट्रायंगल है ए बी सी और दूसरा एक बड़ा ट्रायंगल ले लो, ठीक है ना। मैं थोड़ा रफ डायग्राम बना रहा हूँ तो प्लीज़ माफ़ कर देना उस चीज़ के लिए, लेकिन मेरा मेन काम क्या है थोड़ा समझाना, कंसेप्चुअल नॉलेज देना, बाकी प्रेजेंटेशन हमको ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि मेन मेन आपको समझ में आना चाहिए, बाकी तो आपको खुद करना है ना एग्जाम में। तो A B C X Y Z, समझ लो कि एक ट्रायंगल ये ए है, सॉरी एंगल जो ए है वो एक्स से कॉन्ग्रुएंट है और एक एंगल बी जो है वो एंगल वाई से कॉन्ग्रुएंट है। तो यहाँ पे हम लोग क्या बोल सकते हैं कि angle A is congruent to angle X, angle B is congruent to angle Y. तो अगर ऐसा होता है कि कोई भी दो एंगल भी एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट है कोई ट्रायंगल के अंदर, तो हम लोग बोल सकते हैं कि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है। तो क्या हो जाएगा, ट्रायंगल ए बी सी जो है वो सिमिलर हो जाएगा ट्रायंगल एक्स वाई जेड के साथ। समझ में आ गया, ये दोनों एक दूसरे को सिमिलर हो जाएंगे। तो ये सिमिलर हुए हैं, तो इसके पीछे कारण क्या है, तो ये सिमिलर है बाय एंगल एंगल टेस्ट, यानी दो एंगल भी अगर मिल गए तो हम लोग बोल सकते हैं कि ये दोनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर है by angle angle test. Clear है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब सीधा सीधा ये जो चार टेस्ट हमने पढ़ा, ठीक है ना, तो उसमें से कोई एक रैंडमली मैं एक एग्जांपल आपको कराऊंगा, ठीक है, कोई भी एक रैंडम एग्जांपल, और उसमें कौन सा प्रकार का टेस्ट लगेगा ये आपको आइडेंटिफाई करना है। तो मैं आपको ये सॉल्व करके दिखाऊंगा और आपको बताऊंगा इस प्रकार के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछते हैं और बहुत ईजी होते हैं, आप आइडेंटिफिकेशन आराम से कर पाओगे। तो इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हो और अभी मैं रफ करने जा रहा हूँ क्योंकि अभी हमें एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको सॉल्व करवाऊंगा इस टॉपिक के ऊपर, यानी सिमिलर ट्रायंगल जो हमने पढ़ा, साइड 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 टेस्ट पढ़ा, एंगल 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 टेस्ट पढ़ा, एस ए एस सास साइड एंगल साइड पढ़ा और ये डबल ए एंगल एंगल पढ़ा, ठीक है। मिटा रहा हूं। आ जाते हैं एक एग्जाम्पल के ऊपर, एक छोटा सा एग्जाम्पल लूंगा और देखते हैं इसमें कौन सा टेस्ट लगेगा। आपको बस बताना है कि कौन सा टेस्ट इसमें लगने वाला है, ठीक है। एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लेने जा रहा हूँ। दो डायग्राम है, पहले वो डायग्राम को मैं बना लेता हूँ। डायग्राम किस प्रकार है, एक एग्जाम्पल ठीक है, एग्जाम्पल ले रहा हूं। तो समझ लो दो ट्रायंगल आपको दिया हुआ है, ये एक ट्रायंगल हो गया और एक और ट्रायंगल है इस प्रकार से, ठीक है। दो ट्रायंगल दिए हुए हैं और इसके वैल्यूज दिए हुए हैं। पहले मैं ट्रायंगल का नाम लिख देता हूं जिसका नाम है पी क्यू आर और उसका नाम है दोस्तों एल एम एन। ये दो ट्रायंगल है पी क्यू आर और एल एम एन, ठीक है। इसका साइड है सिक्स, एट और ये टेन है और उसमें जो है वो है थ्री और ये फोर और ये फाइव, ठीक है। अब आपको क्वेश्चन ये पूछा है कि are this triangle, ठीक है चलो पूरा लिखता हूं, are this triangle is similar और नॉट, यानी कि आपको पूछा है कि ये जो ट्रायंगल है ये एक दूसरे को सिमिलर है या नहीं है, सिमिलर है या नहीं है, और अगर सिमिलर है तो बाय which test, यानी कौन से टेस्ट से है। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस आपको पूछेंगे। कोई भी दो डायग्राम दिया रहेगा और आपको बोलेगा कि बताओ ये दोनों ट्रायंगल एक दूसरे को सिमिलर है कि नहीं, एक दूसरे को सिमिलर है तो कौन से टेस्ट से है वो भी बताओ। तो कैसे सॉल्व करेंगे इसको, क्या करूं सर समझ में नहीं आ रहा है। यही होता है ना, तो देख के तो आइडेंटिफिकेशन के हिसाब से तो आपको समझेगा नहीं, एक एक ट्रायंगल बड़ा रहेगा एक ट्रायंगल छोटा रहेगा, तो ऐसा देख के तो समझेगा नहीं। लेकिन तो क्या करना है, बहुत सिंपल सी बात है, आ जाओ हमारे रेशियो वाले में, क्योंकि एक चीज हमने पढ़ा जब दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो उसके रेशियो भी सिमिलर आते हैं, तो वही फंडा दिमाग में रखो। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले रेशियोज निकालना शुरू करेंगे। रेशियोज कैसे निकालेंगे थोड़ा सा समझने की कोशिश करो। तो समझ लो ये ट्रायंगल का ये साइड लेता हूं मैं जिसका नाम है पी क्यू, और वही ट्रायंगल का ये साइड लेता हूं जिसका नाम है एल एम, तो इसका रेशियो मिल जाएगा P Q by L M. तो पी क्यू का वैल्यू हमें पता है कितना है, सिक्स है, और एल एम का वैल्यू दिया हुआ है थ्री, तो सिक्स बाय थ्री यानी कि सिक्स बाय थ्री का वैल्यू होता है टू, एक का वैल्यू आ गया। इसको नाम में रख देता हूं इक्वेशन नंबर वन। वैसे ही और एक रेशियो ले लो, Q R upon M N M N हो जाएगा। दूसरा वाला रेशियो ले लिया तो Q R upon M N ले लो। ये क्यू आर का वैल्यू है आठ, एम एन का वैल्यू है चार, तो आठ बाय चार यानी कि हो गया टू, ये हो गया इक्वेशन नंबर टू। इसका वैल्यू भी टू आ गया, ये टू आया, इसका वैल्यू भी टू आ गया। अब एक और बचा है ना साइड, अब तीसरा साइड ले लो पी आर, तो पी आर किसके साथ रेशियो बनाएगा, इसके ये साइड वाले यानी एल एन के साथ, तो P R upon L N, तो P R upon L N यानी कितना दिया हुआ है, पी आर है दस, देखो पी आर प्यार <laughs> ठीक है, चलो क्या बोल रहा था, P R upon L N, तो टेन अपॉन फाइव, तो टेन अपॉन फाइव कितना होता है, टू होता है, तो इसका आंसर भी टू आ गया। इसका नाम मैं रख देता हूँ इक्वेशन नंबर थ्री। तो आपने एक चीज नोटिस किया, इक्वेशन नंबर वन ले लो, इक्वेशन नंबर टू ले लो, इक्वेशन नंबर थ्री ले लो, ये तीनों ही इक्वेशन में आप देखोगे तो ये दोनों तीनों क्या है, एक दूसरे को सेम है, यानी कि इसका वैल्यू भी टू आया, इसका वैल्यू भी टू आया, इसका वैल्यू भी टू आया। तो जब तीनों का वैल्यू टू आ रहा है यानी कि तीनों के तीनों जो रेशियो है वो एक दूसरे को क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो मैं लिख सकता हूं from one two and three, all three equations, all three equations are equal. जितने भी तीनों इक्वेशंस है वो इक्वल है ना, क्योंकि तीनों का वैल्यू इक्वल आ रहा है टू टू टू, तो तीनों इक्वेशंस क्या है, इक्वल है। तो तीनों इक्वेशंस इक्वल है तो उसको तीनों को एक साथ इक्वल करके लिख सकता हूं क्या मैं? बिल्कुल लिख सकता हूं। कैसे लिखोगे? ये पहला इक्वेशन क्या है, P Q by L M है, ये किसके बराबर हो जाएगा, दूसरे वाले के साथ Q R by L M के साथ, और वो किसके बराबर हो जाएगा, तीसरे वाले के साथ जिसका नाम है P R by L N. यानी कि इससे एक चीज क्या पता चला, ये तीनों के तीनों इक्वेशन आपस में एक दूसरे को इक्वल है, और ये तब होता है जब कोई ट्रायंगल आपस में सिमिलर हो। बताया था ना कि जब ऐसा हो गया कि उसके तीनों के तीनों रेशियोज, जब तीनों के तीनों रेशियोज एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट होते हैं, एक दूसरे को क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, तो हम लोग लिख सकते हैं कि the triangle, क्या नाम है ट्रायंगल के दोनों का, एक ट्रायंगल है पी क्यू आर और दूसरा ट्रायंगल है एल एम एन, ये दोनों एक दूसरे को क्या हो जाएंगे, देयरफॉर देयरफॉर क्या, ये triangle P Q R is similar to, बीच में एक सिंबल डाल दिया सिमिलर वाला, यानी triangle P Q R is similar to triangle L M N. और कौन से टेस्ट से हो गए बताओ, बाय बाय कौन सा टेस्ट है, इसमें क्या हुआ, एंगल नजर आया कुछ, एंगल का तो सवाल ही नहीं, इसमें तीनों के तीनों साइड एक दूसरे को सेम है। ये P Q upon L M पहला side, Q R upon L M दूसरा साइड का रेशियो, और ये P R upon L M तीसरा साइड का रेशियो, यानी तीनों साइड के रेशियोज एक दूसरे को इक्वल आ रहे हैं, यानी कि ये साइड साइड और साइड, यानी कि एस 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 टेस्ट से सिमिलर हो गए। तो क्वेश्चन जो पूछा था हमें कि क्या ये ट्रायंगल सिमिलर है कि नहीं, यस भाई बिल्कुल सिमिलर है। पता चल गया हमें कि ये ट्रायंगल एक दूसरे को सिमिलर है, और ट्रायंगल जब सिमिलर है तो पूछा है कि कौन से टेस्ट से सिमिलर है भाई बताओ, तो हमने बता दिया कि ये ट्रायंगल जो है वो तीनों साइड यानी एस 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 टेस्ट से सिमिलर है। तो इसी प्रकार से कई सारे एग्जांपल्स हमने हमारे प्रैक्टिस सेट में सॉल्व करवाए हैं, वहां से आप जाके देख सकते हो, जो हमने रेगुलर लेक्चर वीडियो डाला हुआ है, बहुत पहले सॉल्व किया हुआ है, उसमें आप देख सकते हो। तो आपको मैं बताना चाह रहा था वही चीज कि हमने पूरा का पूरा जो इस टाइप के सिमिलर ट्रायंगल्स के इस टाइप के टॉपिक के ऊपर जो पूरा का पूरा बेस है, तो वो है practice set number one point three. यहाँ पे मैं लिखूंगा कहीं पे साइड में, जगह नहीं है कहाँ लिखूं, इसको मैं मिटा रहा हूँ फिलहाल में, ठीक है। तो पूरा का पूरा जो practice set one point three है वो इसी के ऊपर बेस्ड है। किसके ऊपर बेस है? यही टाइप के एग्जाम्पल्स जिसमें आपको अलग अलग एंगल्स के टेस्ट मिल जाएंगे, अलग अलग एग्जाम्पल्स में अलग अलग तरीके से प्रूफ किया हुआ है, वो सब पूरा practice set one point three है, उसमें हमने सॉल्व कराया हुआ है, जाके देख लेना, ठीक है। और थोड़ा साइड हट जाता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लेना। हाँ मैंने वो मिटा दिया, उसमें वो लिखा था, मैंने क्या लिखा था, are they triangles are similar और नॉट, अगर सिमिलर है तो कौन से टेस्ट से सिमिलर है वो आप लिख लेना। और इसको मैं साइड हट के थोड़ा स्क्रीनशॉट अगर आप लेना चाहोगे तो ले सकते हो, फटाफट से ले लो। तब तक हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे, ठीक है। आप फटाफट से स्क्रीनशॉट लेना चाहोगे तो ले सकते हो।
चलिए आ जाते हैं हम लोग हमारे आखिरी टॉपिक के ऊपर, ठीक है। ये हो गया सिक्स्थ सिक्स टॉपिक हो गया, ठीक है। Last but not the least आ चुके हैं हम लोग फाइनली हमारे आखिरी टॉपिक के ऊपर। मेरे को भी खुशी हो रही है कि लेक्चर खत्म होने वाला है, ठीक है, लेकिन आप लोगों को भी शायद खुशी हो रही होगी कि यार ये चैप्टर आपका खत्म होने वाला है, क्योंकि आपने इस प्रकार रिवाइज कर लिया है कि आपको ये हर टॉपिक समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब इसको मैं मिटा रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि हम जा रहे हैं हमारे आज के आखिरी टॉपिक यानी सातवें टॉपिक के ऊपर, जिसका नाम है दोस्तों theorem of area of similar triangle. बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है दोस्तों, theorem of area of similar triangle, ठीक है। हेडिंग डाल दें, चैप्टर सॉरी माफ कीजिएगा, topic number seven, last topic है theorem of area of similar triangle. देखो आखिरी टॉपिक है, इसका एक फॉर्मूला होता है, मतलब थियरम किस बारे में वो बताऊंगा, और थियरम किस बारे के होने के बाद आपको एक छोटा सा एग्जांपल सॉल्व करूंगा, फिर ये टॉपिक हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो समझ लो अगर आपको दो ट्राइंगल दिए हैं, समझ लो, ठीक है ना, समझ लो आपको इस प्रॉपर्टी, इस थियरम के अनुसार आपको दो ट्राइंगल दिए हुए, ट्राइंगल को मैं ड्रॉ कर लेता हूं पहले अच्छे से। समझ लो ये एक ट्राइंगल है आपका, ये एक ट्राइंगल है, इसका नाम मैं लिख देता हूँ A B C, A B C, और यहाँ पे नाइन्टी डिग्री के हिसाब से एल्टीट्यूड बना हुआ ये डी है, ठीक है। दूसरे वाले का नाम है पी क्यू आर एस, ठीक है, this is P, this is Q, this is R और ये वाला एस। ये दो ट्राइंगल आपको दिख रहे हैं, जिसमें से आपको ये इस प्रकार दिया हुआ है B is congruent to Q, दिख रहा है ना, ये दो दो ऐसा एंगल मार दिया ना, इसका मतलब होता है कि ये B और ये Q एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट हो गए, इससे ये चीज़ पता चल जाता है। और यहाँ पे एक छोटा सा एक लाइन है, यहाँ पे एक छोटा सा लाइन है, इसका मतलब ये C और ये R एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट हो गए, ये डायग्राम देख के हमें पता चल जाता है। और क्लियरली क्वेश्चन में बोला हुआ है, टॉपिक क्या है, theorem of areas of similar triangle. तो ये ऑलरेडी बोला हुआ है कि ये दोनों आपस में क्या है, सिमिलर है, यानी कि ये जो ट्रायंगल है जिसका नाम है ट्रायंगल ए बी सी, वो सिमिलर है ट्रायंगल पी क्यू आर से, ये हमें ऑलरेडी दिया हुआ है। तो अगर इस टॉपिक के हिसाब से अगर जाया जाए और हम इसको कंसीडर करेंगे तो इसका मतलब ये होता है दोस्तों कि अगर कोई भी दो ट्रायंगल आपस में एक दूसरे को सिमिलर है तो उसका हम लोग एरिया का थियरम के हिसाब से कैसे निकालते हैं, थियरम ऑफ रेशियो, ठीक है ना, theorem of area of similar triangle, लेकिन उसका भी हमें रेशियो निकालना है। तो समझ लो यहाँ पे रेशियो कैसे निकालेंगे, थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करो। तो रेशियो किस हिसाब से आएगा, देखो सबसे पहले हमारा जो पहला ट्रायंगल है जिसका नाम क्या है, area of triangle A B C, ये हमारा पहला ट्रायंगल है। आपको फर्स्ट टॉपिक याद आ रहा है जिसमें हमने इसी प्रकार ट्रायंगल के क्या निकाले थे, रेशियोज निकाले थे। इसी प्रकार area of triangle A B C को उसको किससे किया था, area of triangle P Q R, इसका नाम क्या है, पी क्यू आर है, तो इस प्रकार किया था। लेकिन यहां पे एक फैक्टर ये है, यहाँ पे एक फैक्टर ये है कि यहाँ पे हम लोग जो निकाल रहे हैं area of triangle A B C upon area of triangle P Q R, ये दो सिमिलर ट्रायंगल का निकाल रहे हैं, तो इसका रेशियो कैसे निकालेगा? यहाँ पे हम लोग को half into base into height नहीं करना है, समझ में आ रहा है? यहाँ पे हम लोग को हमारे जो सिमिलर ट्रायंगल है उसके हिसाब से निकालना है। तो मुझे एक बात बताओ, जब हम लोग रेशियो निकालते थे, आपको याद होगा हम लोग रेशियो निकालते थे इसके पहले के जो टॉपिक हमने जो सिमिलर ट्रायंगल वाले पढ़े, तो जब दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो क्या लिखते हैं हम लोग, यहाँ पे A B by P Q लिखते हैं is equal to B C by Q R लिखते हैं is equal to A C by P R लिखते हैं, इस प्रकार लिखते हैं। तो ये तो एक ट्रायंगल का हो गया ना, लेकिन उसी प्रकार दूसरे ट्रायंगल का लिखेंगे तो इसका वैल्यू भी सेम आएगा, यानी A B square upon P Q square हो जाएगा, B C square upon Q R square हो जाएगा, A C square upon P R square हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पे दोनों ट्रायंगल जो है, समझ लो ये ए बी का जो साइड है वो पी क्यू के बराबर है ना, तो ए बी और पी क्यू जब बराबर है तो ए बी को ही क्यों दो बार ले लेता हूं मैं, तो ए बी और ए बी दो बार मिलकर क्या हो जाएंगे, ए बी स्क्वायर बन जाएंगे। वैसे ये जो पी क्यू रहेगा, अगर ये पी क्यू और ए बी बराबर है तो पी क्यू को ही दो बार मैं ले लेता हूं तो पी क्यू स्क्वायर बन जाएगा। तो उसी प्रकार से तो एक फॉर्मूला बनता है, बस आप, आप ये फॉर्मूला याद रख लो, बहुत ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको क्वेश्चन पूछा है theorem of area of similar triangle के ऊपर बेस में, इसके ऊपर एक अगर क्वेश्चन पूछेगा, जो मैं अभी आपको एक सॉल्व करवाऊंगा, रेशियो का एक एग्जांपल सॉल्व करवाऊंगा, लेकिन पहले इसका फॉर्मूला याद रख लो कि फॉर्मूला क्या पूछता है। तो दो ट्रायंगल सिमिलर है एक दूसरे को, तो उसका ratio of the area of triangle कैसे बनेगा, ये चीज ध्यान में रख लेना। तो उसका फॉर्मूला होता है, वो ट्रायंगल का नाम लिख दो area of triangle A B C upon दूसरे वाले ट्रायंगल का नाम लिख दो area of triangle P Q R is equal to हो जाएगा पहले वाला साइड ए बी और उसका पहले वाला साइड पी क्यू, तो A B upon P Q का square square is equal to दूसरा रेशियो क्या बनेगा, B C upon Q R बनेगा, दूसरा ratio B C upon Q R बनेगा, तो उसका भी स्क्वायर स्क्वायर, और तीसरा रेशियो क्या बनेगा, A C upon P R बनेगा, तो इसका भी स्क्वायर स्क्वायर। यही इसका फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला को याद रख लो और इसी के ऊपर क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछेंगे और आप इजीली उसको सॉल्व करके दिखा सकते हो, ठीक है। समझ में आ रहा है दोस्तों? चलो ये हो गया हमारा एक्सप्लेनेशन, मतलब इस थ्योरम का जो प्रॉपर्टी है, इस थ्योरम का जो मतलब है, ये आपको मैंने समझा दिया। तो ये इसका फॉर्मूला है, इसको याद रख लेना बहुत अच्छी तरीके से। मैं साइड हट जाता हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लो कि क्या होता है area of ratio of the similar triangle, ठीक है। सिमिलर ट्रायंगल का रेशियो अगर निकालेंगे तो उसका जो साइड होता है उसका रेशियो निकाल लो और उसको स्क्वायर कर दो तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब इसके ऊपर ही एक एग्जाम्पल करवा रहा हूँ, यही समझ लो ऊपर का जो डायग्राम है, सेम अबाउट डायग्राम है, इसमें क्वेश्चन बोला है, पहले मैं इसको मिटा देता हूँ, क्वेश्चन बोला है, सब डायग्राम यही रखता हूँ और क्वेश्चन इसी में पूछ लेता हूँ, ठीक है। इसको मैं मिटा देता हूँ, देखो ध्यान से देखो देखो ध्यान से, क्वेश्चन पूछेगा इस प्रकार, ये डायग्राम दो दिया रहेगा आपको, ये टाइटल आपको कभी एग्जाम में पूछा नहीं रहेगा कि ये ये किस बारे में, ये तो मैं लिख रहा हूं ताकि आपको ध्यान में रहे, लेकिन एग्जाम में सिर्फ आपको ये डायग्राम दिखेगा और क्वेश्चन दिखेगा। क्या क्वेश्चन दिया रहेगा, समझ लो दिया है कि एक ट्रायंगल एबीसी है, ठीक है, ये triangle A B C similar to triangle P Q R ऐसा लिखा है, और पूछा है यहाँ पे कि ये ट्रायंगल एबीसी जो है इसका जो एरिया है, ठीक है ना, इसका जो एरिया है वो दिया है सिक्सटीन, मतलब ये ट्रायंगल ए बी सी का एरिया सोलह दिया हुआ है। उसी प्रकार एक और ट्रायंगल जो है जिसका नाम है area of triangle P Q R, इसका भी एरिया दिया हुआ है पच्चीस। यानी पहले वाले ट्रायंगल का एरिया है सोलह, दूसरे वाले ट्रायंगल का पूरे का एरिया है पच्चीस। ये दो ट्रायंगल दे दिया और हमें क्वेश्चन ये पूछा है फाइंड करो, क्या फाइंड करो, A B upon P Q, इसका रेशियो फाइंड करो, A B upon P Q का रेशियो फाइंड करो। निकाल सकते हैं क्या? बिल्कुल निकाल सकते हैं, बहुत सिंपल है। कैसे करना है याद करो वो कंसेप्ट। अभी आपको समझ लो कुछ पता नहीं है, आप एग्जाम में गए, आपको पता नहीं है, ये डायग्राम आपको दिख रहा है और ये आपको दिख रहा है, आपको कुछ पता ही नहीं है, लेकिन आपको ये तो पता चल गया देख के कि ये दोनों जो है एक दूसरे को सिमिलर है, ये क्वेश्चन में बोल दिया है। तो जब आपके दिमाग में चल गया कि यार ये तो क्वेश्चन में बोला हुआ है कि ये दोनों सिमिलर है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं वो रेशियो वाला फंडा आने वाला है, रेशियो वाला फॉर्मूला आने वाला है, ठीक है ना। और कहीं ना कहीं इसमें एरिया ऑफ ट्राइंगल का वैल्यू भी दे दिया है, तो ये तो सोने पे सुहागा वाली बात हो गई, क्योंकि हम कुछ चीज देख के ही समझ में आता है कि ये कौन सा टाइप का क्वेश्चन है। तो आपने पहला हिंट क्या मिला आपको कि ये कौन सा टाइप का क्वेश्चन है? पहला हिंट ये मिला कि ये दोनों ट्रायंगल बोला है सिमिलर है। दूसरा हिंट ये मिला कि दोनों का एरिया दिया हुआ है, मतलब एरिया वाला इसमें फॉर्मूला लगेगा। तो एरिया वाला फॉर्मूला क्या है हमारा कि area of triangle A B C upon area of दूसरा triangle P Q R is equal to A B square upon P Q square is equal to B C square upon Q R square is equal to A C square upon P R square. यही फॉर्मूला है हमारा बड़ा वाला। लेकिन यहाँ पे हमें काम क्या आएगा, यहाँ पे सिर्फ A B upon P Q square वाला ही काम आएगा, ये दोनों को काम नहीं है। क्यों? क्योंकि हमें A B by P Q को पूछा है और बाकी के तो वैल्यू दिए भी नहीं है ना, तो क्या मतलब है। तो इसको मैं अगर मैं मिटा दूं यहाँ से तो कुछ फर्क पड़ेगा क्या? नहीं फर्क पड़ेगा। तो ये हमारा फॉर्मूला, तो तीनों में से हम कौन सा भी यूज कर सकते हैं ना, लेकिन हमें क्या निकालना है, A B by P Q निकालना है। हमें कोई बी सी और क्यू आर या फिर पी आर नहीं निकालना था, तो हमने उसको बाकी का मिटा दिया क्योंकि हमने सिर्फ इसका ही यूज करना है। अब यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे area of triangle A B C का वैल्यू दिया है सिक्सटीन, तो area of triangle A B C का वैल्यू सिक्सटीन है, तो इसके जगह पे हम लिख दिया sixteen upon area of triangle P Q R का वैल्यू दिया है ट्वेंटी फाइव, तो हमने ये area of triangle P Q R की जगह पे लिख दिया twenty five is equal to ये A B square is upon P Q square, ठीक है। अब इसको मैं थोड़ा घुमा देता हूँ उल्टा, इसको मैं थोड़ा ये कर देता हूँ, ठीक है, रेसिप्रोकेट कर देता हूँ। तो पहले मैं लिखता हूँ A B square upon P Q square is equal to sixteen upon twenty five, लिख सकता हूँ ना ऐसा। A B square P Q square को इधर ले लिया, सिक्सटीन और ट्वेंटी फाइव को उधर ले लिया, लिख सकता हूँ। अब एक चीज मुझे पता है ये स्क्वायर स्क्वायर है, लेकिन हमें सिर्फ सिंपल चाहिए, तो मैं क्या कर सकता हूँ, taking square root, taking square root ले सकता हूँ ना स्क्वायर रूट। तो जब स्क्वायर रूट लूंगा तो ये ए बी स्क्वायर का क्या बन जाएगा, ए बी बन जाएगा, पी क्यू स्क्वायर का क्या बन जाएगा, पी क्यू बन जाएगा, सिक्सटीन का रूट में चले जाएगा, ट्वेंटी फाइव भी रूट में चले जाएगा। और हम एक चीज़ जानते हैं तो A B upon P Q, एक चीज़ क्या जानते हैं, सिक्सटीन का रूट होता है फोर, ट्वेंटी फाइव का रूट होता है फाइव, तो ये आ गया आंसर आपका, खत्म।
खत्म, टाटा बाय बाय। <laughs> ठीक है, तो ये A B upon P Q जो हमें पूछा था निकाल लिया आपने, A B by P Q is equal to four by five. कितना सिंपल है आप ही बताओ दोस्तों, है कि नहीं? तो इस प्रकार से आपको इस टॉपिक के ऊपर, एरिया ऑफ सिमिलर ट्रायंगल के टॉपिक के ऊपर इस प्रकार के बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चंस आपको पूछेंगे। बस क्या चाहिए यार दोस्तों, प्रैक्टिस चाहिए। कंसेप्चुअल नॉलेज तो हमने बांट के रखा हुआ है, पहले पूरे वीडियोस बनाए हुए हैं, तो जाके देखो, देर मत करो। और ये पूरा इस प्रकार का जो टॉपिक है theorem of area of similar triangle के ऊपर पूरा प्रैक्टिस सेट हमने सॉल्व करवाया हुआ है, और वो प्रैक्टिस सेट का नाम है दोस्तों practice set number one point four. लिख देता हूँ यहाँ पे साइड में, practice set number one point four पूरा हमने सॉल्व कराया हुआ है, जो कि इसी टॉपिक के ऊपर बेस है। तो फटाफट से जाके देख लेना, बहुत ही अच्छा लगेगा आपको। ठीक है, पूरा सॉल्व करवाया, अच्छे से प्रैक्टिस कर लो। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा ये जो वीडियो है वो समाप्त होता है, क्योंकि जितने भी टॉपिक्स थे पूरे चैप्टर के अंदर हमने टोटली फाइनली इसको कंप्लीट करा दिया। एक एक टॉपिक्स को रिवाइज करा, एक एक टॉपिक के हर एक एग्जाम्पल को, एक एक एग्जाम्पल को हमने सॉल्व करवाया, ताकि आपको कंसेप्चुअल नॉलेज फिर से बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ हर चीज आपको क्लियर हो गया होगा। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है, और आपको जाते जाते एक चीज बोलना चाहूंगा कि हमारा वन शॉट वीडियो जो है, जो सीरीज चल रहा है हम लोग का, जो हमने रिवीजन लेक्चर स्टार्ट किया है, तो ये वन शॉट इसी चैप्टर का, जो चैप्टर का नाम है सिमिलैरिटी, उसके प्रॉब्लम सेट के भी वन शॉट वीडियो आएंगे जल्दी ही, जो हम लोग लाने वाले हैं। जैसा मैंने आपसे प्रॉमिस किया है कि हम पहले पहले पूरा चैप्टर्स का रिवाइज कराएंगे और फिर हर चैप्टर का प्रॉब्लम सेट भी आपको वन शॉट में करवाएंगे। तो आप लोग इंतजार करना, one set one shot problem set इस चैप्टर का, तो वो भी हम लोग करवा देंगे। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करना चाहूंगा और उम्मीद करता हूं कि आपको ये जो हमारा मेहनत है कंटिन्यूस जो हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं कि एक डेढ़ घंटे के अंदर, मुझे पता नहीं है कि कितने मिनट का वीडियो बना है, मुझे पता नहीं है, लेकिन ट्रस्ट मी दोस्तों, सिर्फ आप ये अगर वीडियो देख लेते हो तो आपका पूरा का पूरा चैप्टर कवर हो जाएगा उसके अंदर, और आप बहुत अच्छे से कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर कर लोगे। ठीक है, तो वीडियो समाप्त होता है। आपको कैसा लगा है अपनी राय और सजेशन मुझे कमेंट करके बताना, और क्या सजेशन आप देना चाहोगे वो भी प्लीज़ दे देना, ठीक है, कमेंट करके। एंड वीडियो अगर वाकई में अच्छा लगा है, यूजफुल लगा है दोस्तों, तो प्लीज़ क्या करना दोस्तों, ये वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर देना, दिल से लाइक करना दोस्तों, एंड शेयर कर देना अपने सारे दोस्तों को, टेंथ स्टैंडर्ड के जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं, रिलेटिव्स हैं, सबको शेयर करो। बताओ कि सिर्फ एक वीडियो देख लो और एक चैप्टर सीख के जाओ दोस्तों, बस यही शेयर करना, जितना हो सके वीडियो को शेयर करो। एंड साथ ही में दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, एंड एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.